देखिए, चमत्कार हमारे लिए होते हैं और ठाकुर जी की वो लीला है।
यूजुअली ये कहा जाता है कि अगर महिलाओं को पीरियड्स है तो उनको मंदिर नहीं जाना चाहिए, बट मैंने ये सुना कि कहा जाता है कि वो Banke Bihari मंदिर में आ सकती हैं।
पीरियड्स के वक्त में जब मासिक धर्म से होते हैं तो उस वक्त आप ना तो किसी मंदिर जा सकते हैं जब तक आप शुद्ध नहीं होते। ये वर्ड भी मैं यूज़ कर रहा हूँ इसीलिए क्योंकि हमें उस टाइम महिलाओं को भी पता होता है कि
बिहारी जी को इत्र भी बहुत पसंद है। कोई ऐसा पर्टिकुलर इत्र है क्या जो बिहारी जी बहुत पसंद करते हैं?
देखिए, ठाकुर जी को चाहे आप अपने घर में हो चाहे मंदिर में हो, आप अपने घर में भी ठाकुर जी को सीजनल इत्र लगाइए।
क्या क्या ऐसी टिप्स हैं जो आप देना चाहोगे कि जन्माष्टमी पर ये तो आपको करना ही चाहिए, जिससे लड्डू गोपाल थोड़ी जल्दी मान जाएंगे आपकी बात?
श्री Krishna Janmashtami है, अपने ठाकुर जी को बढ़िया स्नान वगैरह कराइए, उसके बाद उनको पीले वस्त्र पहनाइए।
इस बार कह रहे हैं कि दो दिन जन्माष्टमी पड़ रही है, अगर थोड़ा सा बता पाएँ कि एग्जैक्टली किस दिन जन्माष्टमी है।
कि काफ़ी पंचांगों में क्या होता है कि हमारे यहाँ पर अलग अलग पंचांग चलते हैं,
लेकिन कुछ रिलीजन्स ऐसे हैं जहाँ पर ये बोला जाता है, स्पेशली मुस्लिम में, कि आपको अपना सर सिर्फ हमारे ही जो अल्लाह है उनके आगे ही झुकाना है।
सबसे ऊपर सनातन धर्म है, उसी से ही निकले हुए हैं, इससे ऊपर कोई धर्म नहीं है, इससे ऊपर कोई राष्ट्र नहीं है हिंदू राष्ट्र से बढ़कर। मेरा नाम Nitin Sawariya Goswami है और मैं श्री Banke Bihari जी मंदिर से श्री Banke Bihari जी का श्रीअंग सेवी हूँ and I am right now with Rohan.
Nitin ji, जय बिहारी जी की बहुत बहुत स्वागत आपका।
जय बिहारी जी की, राधे राधे।
कैसे हैं आप?
बस कृपा है बिहारी जी की।
और मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि आपने वक्त निकाला, आप हमारे स्टूडियो में आए, अ, क्योंकि लोग चाहते हैं कि हम वहाँ तक पहुँच पाएँ, तो हमारे लिए तो I think ये बेस्ट डे है कि आप वहाँ से ट्रैवल करके हमारे तक आए हैं।
देखिए, ये ठाकुर जी की कृपा है, ठाकुर जी का आशीर्वाद है कि राधा रानी अपने स्थान से, अपने धाम से अपने एक बच्चे को कहीं और भेजती हैं, सिर्फ इसलिए कि जो उनकी लीलाएं हैं उसका हम जिक्र कर सकें, वर्णन कर सकें।
और अ, बिहारी जी मंदिर के आप सेवक हैं, तो ये कैसी एक भावना कैसी होती है, क्योंकि हम सब जाते हैं श्रद्धा भाव लेके, आपको रोज़ मौका मिलता है उनकी सेवा करने का, तो ये भाव कैसा होता है?
देखिए, अभी कुछ वर्ष पहले, अब तो काफ़ी साल हो गए, मैं इस बात को बताता हूँ कि स्कूल में था मैं, तो स्कूल में जब मैं था तो हमारी हरियाली तीज की सेवा थी और मैं उस टाइम जो है नया नया बिहारी जी का जो है वो श्रीअंग सेवी बना था। श्रीअंग सेवी मैं इसलिए कहूँगा नया नया क्योंकि हमारे यहाँ पर जब मुंडन होता है तब उसके मुंडन के पश्चात तीन साल साढ़े तीन साल का जब बच्चे का मुंडन होता है उसके पश्चात हम Banke Bihari जी के गर्भगृह में प्रवेश कर सकते हैं, लेकिन बिहारी जी को स्पर्श नहीं कर सकते, बिहारी जी की श्रीअंग सेवा नहीं कर सकते। लेकिन जब हमारा जनेऊ होता है, बाकायदा हम कंठी लेते हैं, जनेऊ होता है, गुरु बनाते हैं, गुरु दीक्षा लेते हैं, सारा कुछ प्रोसेस होता है, उसके बाद जाकर हम ठाकुर जी के सही मायने में श्रीअंग सेवी बनते हैं। तो मैं नया नया श्रीअंग सेवी बना था बिहारी जी का उस वक्त।
हरियाली तीज की हमारी सेवा थी, बिहारी जी की सखी बनकर हम ऊपर चवर हिला रहा था मैं उनको। जैसे बिहारी जी की सखियाँ होती हैं हरियाली तीज पे, दो इधर दो सिर्फ चार सखियाँ होती हैं, दो उनको होती है पान के बीड़े का भोग लगाने के लिए और दो सखियाँ होती हैं उनको चवर हिलाने के लिए। यानी कि राजा, जो राजा दी राज हमारे ब्रिज के राजा हैं, the king of Brij Banke Bihari ji अपने जो है सिंहासन पे विराजमान है, झूले पे विराजमान है, तो उनको गर्मी ना लगे इसलिए चवर हिलाने के लिए। <coughs> तो जब मैं चवर हिला रहा था उस टाइम पर, तो जब एकदम से गेट खुला, शुरुआत होती है दर्शनों के लिए, तो जब पब्लिक भागी भागी दौड़ी दौड़ी आती है बिहारी जी के समीप, उस पत, उस क्षण में, उस पल को मैं कभी नहीं भूल सकता। उस मोमेंट पे मुझे रियलाइज़ हुआ कि what I am, यानी मैं हूँ कौन हूँ, असली चीज़ मुझे पता चली कि मैं क्या हूँ। मैं बिहारी जी की चवर सेवा कर रहा हूँ और नीचे पब्लिक जो है उनके एक झलक पाने के लिए ललायत हो रही है, एक झलक पाने के लिए तड़प रही है, बाहर गेट पर वेट कर रही थी। तो जब चवर हिला रहा था तो मेरे दिमाग में और दिल में एक ही चीज़ आई। मैं उस वक्त स्कूल में था और मैं बड़ा कोशिश करना चाहता था कि मैं जो है जॉब या कोई बिजनेस लाइन में जाऊँ, लेकिन वहाँ पर उस पल में मेरी जॉब और बिजनेस लाइन का बिल्कुल जो मेरा सेट था दिमाग में वो सब कुछ ख़त्म हो गया।
हम्म।
जब मैं चवर हिला रहा था मेरे दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ आई कि जो ये लोग कर रहे हैं मैं वो कर सकता हूँ, लेकिन जो मैं कर रहा हूँ वो ये लोग नहीं कर सकते। तो मुझे इस जन्म में बिहारी जी ने अपना अगर श्रीअंग से भी बनाया तो मैं जीवन भर उनकी सेवा ही करूँगा।
क्या बात है। लेकिन एक चीज़ मुझे और ये जाननी है कि vrindavan में जब जाते हैं ना तो इतने मंदिर हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो पाँच हज़ार से ज़्यादा मंदिर वहाँ पर हैं, लेकिन बिहारी जी की इतनी मान्यता क्यों है? क्यों लोग जो हैं वो इतनी दूर दूर से आते हैं बिहारी जी के दर्शन करने के लिए, उनका आशीर्वाद लेने के लिए?
देखिए, बिहारी जी जो हैं वो आधे कृष्ण और आधे राधा के रूप हैं, तो ठाकुर जी का सम्मिलित रूप है, एक प्राण दो देही का स्वरूप है ये। तो और इतने बड़े श्री विग्रह के भी दर्शन आपको अमूमन कहीं नहीं मिलेंगे। लेकिन बिहारी जी में सबसे ज़्यादा आस्था इसलिए है क्योंकि हर कोई चाहता है कि उसकी जो विशेष है, उसकी जो मनोकामना है वो पूर्ण हो। और बिहारी जी इतने लाडले ठाकुर हैं, इसलिए ठाकुर जी को, हमारे Banke Bihari जी को स्वामी हरदास जी का लाडला ठाकुर भी कहते हैं, इसलिए हम कहते हैं लाडले श्री Banke Bihari जी भी।
हम्म।
तो बिहारी जी इतने लाडले हैं स्वामी हरदास जी महाराज के, जिन्होंने अपने संगीत की साधना से, अपने तप से उनको प्रकट किया है। दो स्वरूप में किया था, राधा और कृष्ण ने, लेकिन बाद में उन्होंने जो है एक प्राण दो देही के दर्शन से सेवा चली आ रही है। तो बिहारी जी जो हैं इतने लाडले हैं कि अगर आप उनसे लाड़ लड़ाने जाओगे, आप उनसे प्रेम करोगे एक बच्चे की तरह, तो जैसे एक बच्चे को आप एक टॉफ़ी देकर, एक चॉकलेट देकर, कुछ भी उसके मन की करके खिलौना देकर उसको अपनी गोदी में ले सकते हो, उससे अपनी बातें मनवा सकते हो। तो इसी भाव के साथ भक्त भी आते हैं जो उनके चरण सेवक बनकर उनके सेवा भी करते हैं और उनको अपने प्रेम से रिझाते हैं और अपनी मनोकामना पूर्ण करते हैं। तो जब किसी की मनोकामना पूर्ण हो जाती है एक, उसके बाद उसकी दूसरी, तो इच्छाएं कभी ख़त्म नहीं होती।
हम्म।
उस वजह से जो लोग साल में आते थे वो महीने में आने शुरू हो गए, महीने वाले हफ्ते में आने शुरू हो गए। ऐसे दर पे दर ठाकुर जी की जो भक्ति है वो लोगों के अंदर जो उनकी प्रति श्रद्धा है वो बढ़ती चली गई। तो इसीलिए श्री vrindavan धाम में, पूरे ब्रिज में मैं कहूँगा कि जितना रश जो है, जितनी भीड़ जो है, जितने श्रद्धालु या जितने भाव के साथ ठाकुर जी के दर्शनों के लिए Banke Bihari मंदिर में आते हैं वो शायद ही कहीं आते हैं।
और मेरे को भी ये चीज़ लगती है, मैं भी जितनी बार भी जाता हूँ Banke Bihari जी, वहाँ उस जगह तक पहुँचने के लिए आपको शायद धक्के भी खाने पड़ते हैं, आप भीड़ का हिस्सा भी बनते हैं, पसीने भी आते हैं, लेकिन जिस मोमेंट पर आप वहाँ पहुँचते हैं और आप देखते हैं ठाकुर जी को, तो मुझे लगता है कि आपको अंदर से वो एहसास होता है कि हाँ, मैंने उस खुशी को प्राप्त कर लिया और कोई है जो मेरे साथ है, जिसने हाथ रखा हुआ है मेरे सर पर।
देखिए, जब भी आप भीड़ से होकर आएंगे, सबसे पहले तो हमको ये पता होना चाहिए कि हम किस युग में हैं। हम हैं कलयुग में। कलयुग में इतने, जब द्वापर युग में चले जाइए, सतयुग में चले जाइए, त्रेता, कहीं भी किसी भी संत को तपस्या के बिना ठाकुर जी नहीं मिले, किसी भी संत को, महात्मा को तपस्या के बिना नहीं मिले। तो यहाँ पर इस कलयुग में आपको ठाकुर जी इतने ईजिली नहीं मिलेंगे। और जब प्रत्यक्ष आपको सहज दर्शन चाहिए, उनके प्रत्यक्ष दर्शन हो रहे हैं, तो आपको काल के धक्के भी कम हो जाएंगे अगर आपने Banke Bihari मंदिर में लाइन में लग के धक्के खा लिए। और जिस पल आप अंदर आते हैं, चाहे गर्मी हो, चाहे सर्दी हो, चाहे बारिश में भीगते हुए आ रहे हैं, और ऐसा अमूमन होता है, देखते हैं हम कि भीगते हुए भक्त आ रहे हैं, लेकिन जिस पल वो बिहारी जी को निहारते हैं, अगर उनको सर्दी लग रही होती है तो उनकी सर्दी ऑटोमेटिकली दूर हो जाती है। सिर्फ और सिर्फ हमें फोकस ठाकुर जी के श्री चरणों से लेकर उनके मस्तिष्क तक, उनके दर्शन पर करना चाहिए, बजाय भौतिक चीज़ों के कि मेरे बगल में कौन खड़ा है या धक्का मुक्की, इन सब चीज़ों को अगर हम भूल जाएँ तो ठाकुर जी के दर्शन सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम ही उनके दर्शन करें, ठाकुर जी भी हमारे दर्शन के लिए वेट कर रहे हैं कि कब मेरा ये बच्चा, कब मेरा ये भक्त आएगा अंदर और अपने दर्शन भी मुझे देगा, अपना दीदार भी मुझे कराएगा। सिर्फ ठाकुर जी ही भक्तों के दर्शन नहीं करते, क्योंकि बिना भक्त के तो ठाकुर जी भी निराधार हैं, यानी भक्त तो जान होते हैं अपने ठाकुर की।
क्या बात है, बहुत सही। अ, लेकिन जैसे आपने बोला कि आप Angasevi हैं, एक चीज़ जो मेरे को हमेशा लगती है कि हम अगर कोई और मंदिर में जाते हैं, किसी और मंदिर में जाते हैं, तो वहाँ पर हम स्पर्श कर सकते हैं भगवान का, लेकिन अ, Banke Bihari में स्पर्श नहीं कर सकते आप। पर्दा भी होता है, उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन स्पर्श क्यों नहीं कर सकते हम?
देखिए, ब्रिज में आप अगर काफ़ी मंदिरों को देखेंगे, प्राचीन मंदिरों को, तो जैसे vrindavan में ही देख लीजिए, तो आप अमूमन देखेंगे तो कहीं भी आप शायद स्पर्श नहीं कर सकते ठाकुर जी को। <clears throat> उसका सबसे बड़ा कारण बिहारी जी मंदिर का तो ये है कि Banke Bihari जी को स्वामी हरदास जी महाराज ने, स्वामी हरदास जी महाराज ने अपने संगीत की साधना से, अपने तप से, अपनी भक्ति से रिझाकर प्रकट किया है। तो वो सेवा उन्होंने अपने वंशजों को, मतलब अपने बच्चों को दी थी। तो उन्हीं के वंशज जो हम लोग हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी सेवा करते चले आ रहे हैं। इसीलिए बिहारी जी को जो मैंने ये बोला था कि एक जो हरियाली तीज की सेवा का मैंने बताया था कि जो सब लोग कर सकते हैं मैं वो कर सकता हूँ, चाहे जॉब या बिजनेस का, लेकिन जो मैं कर रहा हूँ उनका श्रीअंग सेवी बनकर वो और कोई नहीं कर सकता, वो सिर्फ उनके पुजारी ही, श्रीअंग सेवी ही कर सकते। तो ये परम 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 सौभाग्य की बात है हमारे लिए कि हम बिहारी जी के इस जन्म में श्रीअंग सेवी बने और उनको स्पर्श करने का सौभाग्य मिलता है, परम सौभाग्य मिलता है, जिनको सिर्फ दर्शन करने के लिए ही लोग जो है भीड़ में धक्के खाते हैं।
हम्म।
और आप यकीन मानिए कि जिस पल मैंने बिहारी जी को फर्स्ट टाइम जब श्री Angasevi के तौर पर जब मैंने पहली बार उनको स्पर्श किया था तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे, आंखों से अश्रुधारा, आंखों से आंसू आने लगे। तो उसका सबसे बड़ा कारण ये कि जितना मैं सुनता था कि ठाकुर जी जो हैं इतने निर्मल हैं, इतने कोमल हैं कि जल से भी ज़्यादा और माखन से भी ज़्यादा, जो बिल्कुल प्योर और ताज़ी माखन होता है उससे भी ज़्यादा है, वो चीज़ मैंने महसूस की। उस पल से पहले कभी मैंने महसूस नहीं किया। मेरे को लगता था कि ठाकुर जी हार्ड होंगे, कैसे होंगे, मैं मतलब कहना भी नहीं चाहता इस बारे में, लेकिन उस पल जब मैंने उनको फील किया, महसूस किया, तो ऐसा लगा कि इनसे ज़्यादा निर्मल, इनसे ज़्यादा कोमल या इनसे ज़्यादा सॉफ्ट, आज की लैंग्वेज में मैं कहूँ कि जैसे एक न्यू बॉर्न बेबी होता है ना, कि जिसको हम जब गोद में लेते हैं तो हमें लगता है कि हमारी उंगलियों से भी उसके लग ना जाए, बिल्कुल न्यू बॉर्न बेबी, तो ठाकुर जी उससे भी ज़्यादा कोमल है। वो जो भाव था वो पता चला कि इस ठाकुर जी Banke Bihari जी कहाँ पर हैं और मुझको क्या जन्म दिया है उन्होंने और क्या सेवा का सौभाग्य दिया है। तो मतलब आंखों से आंसू रुकेंगे नहीं और रोंगटे भी कभी उसके बैठ मतलब बैठेंगे नहीं, लेकिन वो पल, और यकीन मानिए आज भी उस दिन से लेकर आज भी मैं जब भी ठाकुर जी को स्पर्श करता हूँ सेवा में जाकर, मेरे साथ सेम वही चीज़ें होती हैं, बिल्कुल वही चीज़ होती है, मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और अश्रुधारा आती है कि भाई ठाकुर जी आपने क्या जन्म दिया है इस जन्म में, सेवा दी है।
क्या बात है। आपने जब ये बात बोली तो मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए जब आपने ये बात बोली ना कि वो इतने कोमल हैं। एक अलग एनर्जी है मुझे लगता है उस पूरे मंदिर की, अलग एक फील आप कर सकते हो। अगर आप सच्चे भाव से जाओ ना तो आपको महसूस होगा कि वहाँ पर क्या एनर्जीज़ हैं। एक चीज़ और मुझे आप बताइए कि दर्शन करते करते बार बार वहाँ पर्दा किया जाता है, इसके पीछे का क्या रीज़न है अगर आप बता पाएँ?
देखिए, बिहारी जी की एक रानी भक्त थी, बड़ी भक्त थी बिहारी जी की, परम भक्त मैं जिसको कहूँगा, और वो ठाकुर जी के निरंतर दर्शन करने आती थी, बार बार दर्शन करती थी। उनके जीवन में सब कुछ था, एक ही कमी थी पुत्र की। वो ठाकुर जी से बार बार पुत्र मांगने आती थी। तो एक, एक बार की बात है कि वो ठाकुर जी से पर्दा जब होता नहीं था, पुजारी जी भी बैठे हुए थे, भीड़ बिल्कुल होती नहीं थी उस पल, तो वो ठाकुर जी को देखे जा रही हैं, देखे जा रही हैं और देखे ही जा रही हैं, ठाकुर जी को निहारे जा रही हैं, उनका दीदार करे जा रही हैं, और इसी बीच उनकी पलकें नहीं झप झपक रही हैं और उसी बीच उनके आंसू भी आने लगे हैं। आप आज भी देखते होंगे कई भक्त मंदिर में आके रोते हैं, और जब भी कोई भक्त बिल्कुल नॉन स्टॉप ठाकुर जी को आकर देखता है, रोता है, तो हमें पर्दा करना पड़ता है, क्योंकि कब पता नहीं ऐसा कोई भक्त निकल आए जो वो रानी जैसा भक्त निकल आए। तो वो उनको ठाकुर जी को देखती रही, देखती रही और पुत्र मांगती रही, पुत्र मांगती रही। जब वो वहाँ से चली तो तांगे पे अपने बैठी थी कि एक छोटा सा सांवला सा बालक उनके पास आता है और मैया शब्द संबोधित करके उनको कुछ उनसे मांगता है। तो पता नहीं उनको क्या होता है, वो उस बच्चे के मुंह में एकदम सुध बुध खो देती हैं और उसको अपने साथ ले जाती हैं कि ये तो मुझे ऐसा लगता है उनको फील हुआ कि ये तो ठाकुर जी ने स्वयं उनको पुत्र के रूप में दिया है। वो उसके साथ चली जाती हैं, उसको ले जाती हैं। तो जब पुजारी जी ने उनको शयन कराने के लिए जब उठाया, क्योंकि Banke Bihari जी जो हैं वो चल ठाकुर हैं, यानी कि अपने सिंहासन पर विराजमान होते हैं और शैया पर शयन करते हैं, बाहर भी आते हैं अपने गर्भगृह से बाहर जगमोहन में।
तो जब उनको देखा तो बिल्कुल हल्के हो गए थे ठाकुर जी, बिल्कुल हल्के। तो स्वामी हरदास जी ने जनमानस के लिए बिहारी जी को प्रकट किया कि उनके दर्शन करके इस कलयुग में हम अपने कष्टों को, अपने संकटों को दूर कर सकें और सबसे बड़ी बात उनसे लाड़ लड़ा सकें। तो स्वामी हरदास जी के उस वचन को बिहारी जी को याद दिलाया कि प्रभु आपको जनमानस को दर्शन देने हैं, आगे पीढ़ी दर पीढ़ी ये चलेगा और आपकी सेवा स्वामी जी ने हमको दी हुई है। तब स्वयं बिहारी जी वापस आए और उस माँ को जिसने, जिसको उन्होंने मैया बोला था, उसको दुख ना हो इसीलिए उसी स्वरूप में उसको बालक भी देकर आए। तो इसी वजह से कि नैनों से नैन ना लड़ें, क्योंकि ठाकुर जी के जो हैं, हमारे ठाकुर जी के नैन जो हैं बड़े टेढ़े हैं। और टेढ़े कैसे हैं कि आप कहीं खड़े हो जाइए पीछे, आपको ऐसा लगेगा कि बिहारी जी आपको देख रहे हैं और आप बिहारी जी को देख रहे हो। आप चाहे इधर उधर देख लोगे, लेकिन पीछे खड़े होकर ठाकुर जी के दर्शन आपको हो रहे हैं तो ऐसे ही होंगे कि आपको लगेगा कि बिहारी जी जो है आपको देख रहे हैं। तो टेढ़े नैन वाले हैं हमारे और टेढ़ी उनकी मुस्कान है, मंद मंद मुस्काते हैं। तो बिहारी जी वापस आए, लेकिन पर्दा प्रथा ज़रूर उस टाइम से शुरू हो गई ताकि किसी का नज़रों से ऐसा कनेक्शन ना बने कि ठाकुर जी वापस से चले जाएं।
हम्म। नाइस। एक चीज़ मुझे और बताओ आप कि अ, वहाँ पर पेड़ों का इतना अ, वो क्यों है कि सब लोग जो जाते हैं vrindavan जाएंगे तो पेड़े तो खाने हैं, क्या पेड़े प्रिय हैं ठाकुर जी के?
देखिए, पेड़े का भोग बहुत पहले से शुरू हुआ और वैसे आपने सुना होगा तो ब्रिज में एक मंदिर है जहाँ पर मिट्टी के पेड़े भोग लगते हैं। मिट्टी के पेड़े क्या है कि वहाँ पर ठाकुर जी की जो एक लीला है उसके दर्शन मिलते हैं कि वहाँ पर मिट्टी खाते थे ठाकुर जी। तो अपनी मैया को अपने मुख में ब्रह्मांड के दर्शन करा दिए थे और उस पल उन्होंने मिट्टी खाई हुई थी, तो वहाँ पर मिट्टी के पेड़े भोग लगते हैं। और बिहारी जी में पेड़े का सबसे ज़्यादा मतलब कहना तो चाहिए कि पेड़े भोग लगते हैं, लेकिन अब तो चीज़ें और बदल गई हैं।
हम्म।
और Banke Bihari मंदिर में आज भी जैसे जैसे फेस्टिवल्स पड़ते हैं, जैसे जैसे पर्व त्यौहार पड़ते हैं, सबका अपना अलग अलग तरह का भोग है। जैसे अभी आप देखेंगे कि ये जो हरियाली तीज का सीज़न निकल के गया है, इसमें ठाकुर जी को फैनी और घेवर भोग लगते हैं। अभी Krishna Janmashtami आ रही है तो ठाकुर जी को जो है मिगी पाक, गोला पाक, इनका भोग लगता है। इस तरीके से बिहारी जी का जब बिहार पंचमी आती है तो बिहार पंचमी पर सर्दी में आती है तो उस टाइम ठाकुर जी को केसर युक्त हलवा भोग लगता है। राधाष्टमी पर ठाकुर जी को चवैनी भोग लगती है, जिसमें जो कि चार चीज़ों से मिलकर बनी है, जिसमें गुलदाना होता है, सकलपारा होता है, अरबी होती है, अरबी राधा रानी की फेवरेट है। तो बिहारी जी को जो है वो सीज़न के हिसाब से और बिहारी जी को त्यौहार और पर्व के हिसाब से अलग अलग चीज़ों का भोग लगता है और बिहारी जी उसमें बड़े प्रसन्न हैं।
मैं जब भी vrindavan जाता हूँ ना तो मुझे एक चीज़ काफ़ी, आप कह लो सही गलत तो मैं नहीं जानता, लेकिन मुझे हमेशा वो नोटिस हो जाती है कि लोग अपने घर से लड्डू गोपाल को लेकर आते हैं, उनके वो उनको सिंहासन पे लेकर अपने हाथ में लेके चल रहे होते हैं, फिर वहाँ पर बैठ के वो चाट की दुकान पे चाट भी खा रहे हैं, उसके बाद <laughs> गाड़ी में भी ट्रैवल हो रहा है, तो हर एक जगह उनको लेके घूमते हैं। तो आपके नज़र में लड्डू गोपाल को अपने साथ लेकर चलना ये सही है या गलत है?
जी, मेरी नज़र में, और अगर शास्त्रों के अनुसार भी आप देखोगे या किसी भक्ति के हिसाब से भी पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे, मेरी नज़र में ये बिल्कुल गलत है, नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। मैं कई बार इस चीज़ के लिए कह चुका हूँ, क्योंकि आप ठाकुर जी को एक स्थान देते हैं अपने घर में। हम जब भी लड्डू गोपाल जी को लेकर आते हैं, चाहे कोई उनको बच्चा बनाकर लेकर आ रहा है, लेकिन भाव है वो, एक बच्चे का भाव रख सकते हैं, लेकिन घर में ठाकुर जी तो है ना, वो विराजमान। आप अपने घर में ठाकुर जी को भगवान को कर रहे हो, आप उनका महाभिषेक करते हैं जब उनको हम लेकर आते हैं, बिहारी जी के श्री चरणों पर प्रसादी करते हैं। जब नए हम लड्डू गोपाल जी को बाजार से कहीं से भी लेते हैं, तो जब तक उनमें जान नहीं है, प्राण नहीं है, जब तक वो बिहारी जी के श्री चरणों पर नहीं आ जाए, क्योंकि तब तक वो एक ऑब्जेक्ट है। जब आप देखिए, जो कारीगर होता है जब उनको बनाता है तो पैरों में फंसा के और नैनों को कटीले करने के लिए वो ठोकता है, क्योंकि वो सिर्फ उस वक्त एक भौतिक चीज़ है, उस वक्त एक ऑब्जेक्ट है, उस वक्त वो ठाकुर जी नहीं है। लेकिन ठाकुर जी कब बनते हैं? जब कोई उनको भाव से लेता है। फिर उसके बाद vrindavan में ही या आपके घर के पास में कोई भी प्राचीन मंदिर हो, या vrindavan में Banke Bihari जी का मंदिर है, वहाँ बिहारी जी के श्री चरणों पर प्रसादी करता है, तब ठाकुर जी उनमें प्राण देते हैं और कहते हैं कि जिस घर में भी आप जा रहे हो वहाँ पर जो है सुख, शांति, समृद्धि, वैभव और सुकून रखें। तो उसके लिए हम उनको अपने घर में विराजमान करते हैं। तो जैसे बिहारी जी भी भाव रूपी आज भी निधिवन जाते हैं, लेकिन वैसे ठाकुर जी साक्षात जो है प्रत्यक्ष जो है वो वहीं रहते हैं, लेकिन भाव रूपी तरीके से वो निधिवन में भ्रमण करते हैं, निधिवन में महारास करते हैं। तो ऐसे ही आप भाव रूपी अपने संग ठाकुर जी को ले जा सकते हैं, वरना उनको घर में ही विराजमान कीजिए, क्योंकि अगर आप उनको बच्चा समझते हैं तो फिर घर में आपके पास भगवान के नाम पर कौन है? तो लड्डू गोपाल जी की सेवा आपको भगवान के रूप में ही करनी है। क्यों? आप जब भी कहीं भी जाते हो तो पवित्रता नहीं हो सकती। आपने जैसा बोला कि चाट खा रहे हैं या होटल में भी ले जा रहे हैं, वहाँ पर कोई ऐसा स्थान नहीं है जहाँ पर आप अपने लड्डू गोपाल जी को विराजमान कर सकें या जहाँ पर पवित्रता का आप ख्याल रख सकें। इसीलिए मेरी सभी से ये रिक्वेस्ट है जो भी ये देख रहे हैं कि बिहारी जी की आशीर्वाद से, राधा रानी की कृपा से जब आप अपने घर में लड्डू गोपाल जी को विराजमान करते हैं तो उनको वही स्थान दीजिए। और जब आप सभी जने घर से जाते हैं तो उनके समक्ष जो है आप ड्राई फ्रूट्स या मखाने वगैरह और जल वगैरह रख कर जाइए, ताकि उनको बोल कर जाइए, प्रणाम कर कर जाइए, हाथ जोड़ कर जाइए कि प्रभु आप पीछे से ख्याल रखिएगा हमारा भी और हमारे पूरे घर का भी, और ये आपके लिए चीज़ें हैं, भोग के लिए आप इसको पाइएगा। लेकिन लड्डू गोपाल जी को लेकर नहीं घूमना चाहिए। और अब यही चीज़ बहुत नेगेटिव बनती जा रही है। वो इसलिए बनती जा रही है क्योंकि अब फ्रिक्वेंटली बहुत जल्दी जल्दी लोग अपने लड्डू गोपाल जी को खोने लगे हैं। किसी के चोरी हो गए हैं, किसी के गिर गए हैं, किसी के उनके हाथों से टूट गए हैं। ये सारा जो चीज़ें चल रही है वो इसी वजह से चल रही है कि हम जो है उनकी भगवान के रूप में सेवा नहीं कर रहे हैं।
आपने बहुत सही पॉइंट बोला कि हमने उनको बच्चा समझ लिया, लेकिन हम तो भगवान समझ के लेकर आए थे घर पे, भगवान समझ के ही रखना चाहिए।
भगवान समझ के ही रखना चाहिए।
आप मुझे एक चीज़ बताइए कि आपको ऐसा महसूस हुआ है कि social media के प्रभाव की वजह से अब बहुत ज़्यादा लोग आने लग गए हैं सिर्फ रील बनाने के लिए?
देखिए, कोविड के बाद, कोविड से पहले से भी ऐसे तो रश काफ़ी रहता था, लेकिन कोविड के बाद से चीज़ें ना थोड़ी सी चेंज हुई है। उसमें क्या हुआ है कि जो यूथ है, जो यंग जनरेशन है, उनको भी ये रियलाइज़ हुआ है कि जब दवा काम नहीं कर रही, जब कोई भी चीज़ काम नहीं कर रही, तो सिर्फ एक दुआ काम कर रही है। यानी कि आप अगर क्वारंटीन कर घर में भी रह रहे थे चौदह चौदह दिन या निकल भी नहीं रहे थे, उन लोगों को भी कोविड हुआ है, न जाने कहाँ से, जब उनके घर में कोई आ भी नहीं रहा है। तो यहाँ से जो चीज़ें रियलाइज़ हुई कि ठाकुर जी के प्रति कि भैया भगवान ही हैं जो बचा सकते हैं, लेकिन जो लोग रील्स के माध्यम से और इन चीज़ों से आते हैं, तो मेरा उनसे सिर्फ ये कहना है कि आप सिर्फ और सिर्फ रील तक इसको ना रखें, रियल लाइफ में भी लाएं। रियल लाइफ में अगर आप अपनी पूजा कर रहे हैं, आप ये दिखा रहे हैं कि मैं भक्ति करती हूँ या करता हूँ, तो उसको रियल लाइफ में भी उतारें, तभी आप पर कृपा होगी। अन्यथा आप सिर्फ रियल लाइफ में अगर सोचते हैं कि आपको कृपा मिल जाएगी, बिल्कुल नहीं मिलेगी, कभी नहीं मिलेगी, कतई नहीं मिलेगी। आपको रियल लाइफ में भी भक्ति लानी पड़ेगी, क्योंकि कोई जानता हो या ना जानता हो, ठाकुर जी सब जानते हैं, और इसीलिए कहते हैं ऊपर वाला सब जानता है। तो भगवान सब जानते हैं कि कौन रियल लाइफ में मेरी सेवा करता है और कौन रियल लाइफ में सेवा करता है।
तो सिर्फ कमेंट में राधे राधे लिख के काम नहीं चलेगा।
देखिए, कमेंट्स में राधे राधे लिखकर काम नहीं चलेगा, उसको अपने जीवन में उतारना भी पड़ेगा। राधे राधे नाम को अपने जीवन में उतारना पड़ेगा, उनका नाम जाप करना पड़ेगा, और सबसे बड़ी बात अपने कर्मों को सुधारना पड़ेगा।
सो, अगर आप थोड़ा सा बता सकें छोटे से में कि जन्माष्टमी का त्यौहार क्यों मनाया जाता है?
देखिए, हम जिस नगरी में रहते हैं, जिस ब्रिज धाम में रहते हैं, वो नगरी ही कृष्ण की है। जिस नगरी में हम रहते हैं वही अगर कृष्ण की है, और अगर कृष्ण जी का ही जन्म दिवस नहीं मनाया तो सब कुछ निराधार है। जैसे हम जिस घर में रहते हैं और वहाँ पर अगर हम अपने पिता का, अपनी माता का जन्म दिवस नहीं मना सकते, तो हमारे लिए हमारा जन्म दिवस मनाना भी बेकार है। क्यों? क्योंकि जिस भौतिक जीवन हमें हमारे माता पिता ने दिया है, लेकिन हमें इस धरती पर लाना, उनके बच्चे के रूप में लाना, उनका सेवक बनाना, उनका भक्त बनाना, ये सब ठाकुर जी ने पहले ही रचा हुआ है, ये हमारे प्रारब्ध से है। तो श्री Krishna Janmashtami अगर आपने अपने जीवन में नहीं मनाई तो आप सनात, मेरी नज़र में आप सनातनी नहीं हैं, मेरी नज़र में आप ठाकुर जी के भक्त नहीं हैं, और मेरी नज़र में आप जो है वो एक हिंदू कह लीजिए, किसी भी कह लीजिए, उसमें मनुष्य जीवन और आपका जो मनुष्य जीवन, इंसान जीवन है, वो बेकार है, बिल्कुल बेकार है अगर आपने श्री Krishna Janmashtami नहीं सेलिब्रेट की। लेकिन जिस बात, बा, इसके बाद भी अगर जो लोग नहीं मनाते हैं, एक बार अगर आपने श्री Krishna Janmashtami मना ली, यकीन मानिए आप हर साल मनाएंगे और आप हर बार यही इंतज़ार करेंगे कि प्रभु वापस से कब आ रही है जन्माष्टमी, जल्दी से आए। आपको ऐसा लगेगा कि मैं इनके साथ हर दिन सेलिब्रेट करूं या हर महीने इनका जन्म दिवस मनाऊं, क्योंकि इतनी भक्ति आपके अंदर आएगी, इतना प्रेम आएगा आपके अंदर।
हम्म।
सबसे बड़ी बात क्या है, हमें हमारे जीवन में एक चीज़ चाहिए और वो है पॉजिटिविटी। इतनी पॉजिटिविटी हमारे अंदर आएगी कि हम अगर किसी भी कार्य के लिए जा रहे हैं, हम किसी मीटिंग के लिए जा रहे हैं, तो हमारे आंखों में इतनी ताकत होनी चाहिए कि हमने जिस मीटिंग में हमारे मतलब मुखारबिंद में इतनी ताकत होनी चाहिए कि हमने नज़रों से अगर किसी को देख लिया और अपने मुख से हमने कोई चीज़ बोल दी तो वहाँ पर लोग जो है हमें सुनेंगे, हमारी उस चीज़ पर अमल करेंगे। हो सकता है कि हमारी वो प्रोजेक्ट जो है या जिस मीटिंग के लिए हम जा रहे हैं वो पूरा ना हो, लेकिन आप वहाँ से निराश नहीं लौटेंगे कभी भी। और धीरे धीरे आप किसी भी प्रोजेक्ट में हाथ डाल लीजिए, अगर आप कृष्ण भक्त हैं तो वो आपको मिलकर ही रहेगा। तो कृष्ण जी प्रेम के भूखे हैं। आप पूरे वर्ल्ड में कहीं भी चले जाइए, मैं हिंदुस्तान की भी नहीं कहूँगा, पूरे वर्ल्ड में कहीं भी चले जाइए, किसी भी मंदिर चले जाइए, श्री कृष्ण को अगर रिझाना है तो उनके गोपी और ग्वाले बन के उनसे एक बार लाड़ लड़ा के देखिए। इसीलिए श्री Krishna Janmashtami भी मनाइए, क्योंकि वो जन्म दिवस ठाकुर जी का है, उनका है, जो हमारे सर्वे सर्वा हैं, सर्वोपरि हैं हमारे लिए। और इसीलिए कहा जाता है कि राधा रानी को सर्वेश्वरी कहते हैं और बिहारी जी मतलब कृष्ण जी को सर्वे सर्वा कहते हैं।
इस पर भी काफ़ी बात होती है कि राधे राधे बोलें या कृष्ण जी को याद करें। कोई बोलता है राधे राधे बोलो, कृष्ण जी अपने आप आ जाएंगे। कोई जना बोलता है कि कृष्ण जी को पहले बुलाओ फिर राधा रानी आएंगी। तो किस शब्द का जाप करें?
देखिए, राधे राधे नाम से राधा रानी अगर आती हैं तो भगवान कृष्ण साथ में ही आएंगे, पीछे पीछे चलते चले आएंगे। इसके लिए एक चीज़ बताता हूं मैं आपको कि जब एक पति पत्नी साथ में जा रहे होते हैं और आप पीछे से अगर पत्नी को आवाज़ देंगे तो पत्नी से पहले पलट के पति देखेगा। जब आप उसकी पत्नी को आवाज़ देंगे तो पत्नी से पहले पति देखेगा कि किसने मेरी पत्नी को आवाज़ लगाई। तो जब आप ठाकुर जी और राधा रानी जब साथ में हैं, तो जब आप ठाकुर जी और ठकुराइन साथ में चल रहे हैं या साथ में वो रास में कहीं भी हैं, दर्शन भी कर रहे हैं, तब आप जब राधे राधे पुकारोगे तो सबसे पहले ध्यान आपके ओर जो है कृष्ण जी का जाएगा। इसीलिए कहते हैं राधा नाम में ही कृष्ण बस रहे हैं। कैसे? रासे रटते रहो, धासे कर लो ध्यान, और रा और धा के बीच में बसें कृष्ण भगवान।
वाह,
तो बोलो राधे राधे।
राधे राधे। अच्छा, एक आप मुझे और चीज़ बताओ, लोग जो हैं वो इतनी प्रार्थना करते हैं, मंदिरों में भी जाते हैं, फिर ऐसे केसेस सामने आते हैं जहाँ पर महिलाओं के साथ ही गलत होता है, तो इसके लिए क्या सज़ा है अगर आप मुझे बता पाओ? भगवान भी तो सब देख ही रहे ना, पूजा भी करते हैं, घर पे ही मंदिर होता है, मंदिरों में भी जाते हैं, हो सकता है vrindavan भी आते हो, लेकिन उसके बाद हरकतें ऐसी होती हैं।
देखिए, इसके लिए मैं ये चीज़ कहना चाहूँगा कि हम जो है जब तक हम सिर्फ भक्ति करते हैं और एक एक घंटे का हमने जाप कर लिया या सिर्फ आधे घंटे जाप कर लिया, दो घंटे जाप कर लिया, उसके बाद जो हमारे कर्म हैं अगर वो ही हमारे खिलाफ में, अगेंस्ट में हम अच्छे कर्म नहीं करेंगे तो कभी भी भगवत प्राप्ति नहीं हो सकती, कभी भी भगवान के आप भक्त नहीं बन सकते और कभी भी ठाकुर जी के प्रिय नहीं बन सकते।
हम्म।
हमें अपने कर्मों को सुधारना पड़ेगा। हमें ये पता होना चाहिए सबसे पहली बात कि अगर हमें जीवन दिया है भगवान ने तो सामने वाले को भी जीवन दिया है उन्हीं ने।
भगवान ने छह चीज़ें हम अपने पास रखी थी, वरना अगर वो मनुष्य को दे देता तो मनुष्य भगवान बन जाता। जीवन मरण, हानि लाभ, यश अपयश। तो जैसे आप किसी को जीवन नहीं दे सकते, आप मृत्यु देने का भी हक नहीं रख सकते। जैसे आप किसी का लाभ नहीं करा सकते तो आप उसका हानि करने का भी हक नहीं रखते। और यश अपयश भी किसी का है, ख्याति है, उसका नाम है तो उसकी श्री से है, और श्री तभी है जब उसके कर्म है। ये सब प्रारब्ध का खेल है। तो इसीलिए मेरा सिर्फ यही कहना है कि अच्छे कर्म करिए, भगवान का नाम जाप भी अगर एक बार को आप ना भी करें ना तब भी भगवान खुश हैं, लेकिन आपके कर्म अच्छे होने चाहिए, तभी आप भगवत प्राप्ति भी कर सकते हैं, तभी आप भगवान को भी प्राप्त कर सकते हैं, तभी उनके भक्त भी बन सकते हैं, तभी उनके लाडले बच्चे भी बन सकते हैं। इसीलिए किसी के प्रति भी अपने द्वेष भावना और ये सारी चीज़ें नहीं रखें। एक इंसान को ऊपर उठने के लिए दो चीज़ों का मौका मिलता है, एक या तो वो खुद मेहनत करे, कंपटीशन कर रहा है अगर किसी से तो खुद मेहनत करे और ऊपर जाए, दूसरा वो उसको नीचे खींच ले, लेकिन उसको नीचे खींचने में वो ऊपर नहीं जा रहा है, ये चीज़ पे हम ध्यान नहीं देते कि वो उसको दूसरे को हम नीचे खींच रहे हैं पर हम ऊपर नहीं जा रहे हैं। हमें ऊपर जाने के लिए उससे ज़्यादा मेहनत करनी है और मेहनत का फल भगवान ज़रूर देते हैं, देर सही अंधेर नहीं है, और मीठा ही मिलता है भगवान का फल।
मैंने कहीं पढ़ा था, आप मुझे बताओ कि सही है या नहीं, यूजुअली ये कहा जाता है कि अगर महिलाओं को पीरियड्स है तो उनको मंदिर नहीं जाना चाहिए, बट मैंने ये सुना कि कहा जाता है कि वो Banke Bihari मंदिर में आ सकती हैं, तो ऐसा है, सच्चाई है इसमें, और क्यों? अगर आप थोड़ा सा मुझे एक्सप्लेन कर पाओ कि पीरियड्स में महिलाएं मंदिर आ सकती हैं या नहीं।
देखिए बिल्कुल भी नहीं। पीरियड्स के वक्त में जब मासिक धर्म से होते हैं तो उस वक्त आप ना तो किसी मंदिर जा सकते हैं जब तक आप शुद्ध नहीं होते। ये वर्ड भी मैं यूज़ कर रहा हूँ इसीलिए क्योंकि हमें उस टाइम महिलाओं को भी पता होता है कि अशुद्ध हैं वो और शुद्ध नहीं है। तो ये जो डिफरेंस है दोनों में, अशुद्धि और शुद्धि में, वही चीज़ हमें समझनी चाहिए, चाहे वो पीरियड्स के टाइम पर हो, चाहे वो किसी की मृत्यु हो जाती है हमारी फैमिली में, हमारे परिवार में, ये वो पीरियड टाइम हो जिसको हमारे यहाँ पर सूतक बोलते हैं। Banke Bihari मंदिर हो या कोई भी अन्य मंदिर हो, चाहे प्राचीन मंदिर हो, चाहे नव निर्माण करा हुआ कोई भी मंदिर हो, इवन that हमारे घर का भी क्यों ना मंदिर हो, एक रूम हो, हम वहाँ भी नहीं जा सकते और बिल्कुल कतई नहीं जाना चाहिए। चाहे आप बच्चा मानते हो ठाकुर जी को, भाव रूपी चाहे कुछ भी करते हो, लेकिन आप उनकी सेवा नहीं कर सकते। ये घोर अपराध है। और ये मैं इसके लिए आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि काफ़ी वर्ष पहले एक बहुत अच्छी वेल एजुकेटेड और वेल मतलब सेटल फैमिली थी, मैं उनका नाम नहीं देना चाहता, बिहारी जी का फूल बंगला बनवाया था उन्होंने, और उनकी जिस आदमी ने फूल बंगला बनवाया था, जिस भक्त ने, वो उनकी वाइफ को सेम डे ही पीरियड्स हो गए। तो उस टाइम शाम को फूल बंगले बनते थे, वो दिन में हो गए थे, और उन्होंने बिना बताए वो एंट्री भी करी थी और दर्शन भी की और सारी सेवा पूजा करी।
कितने मतलब उसके जो वेल सेटल थे, सब कुछ था, एक साल नहीं हुआ। अगले वर्ष जब फिर से फूल बंगले की डेट के लिए जब उनको पता चला तो उनके पास कुछ भी नहीं था। आज भी वो किराए के मकान में रहते हैं, अब तो फिर भी सेटल हो गए, काफ़ी अच्छी चीज़ें सुधर गई हैं। तो मेरा सिर्फ एग्जाम्पल ये है समझाने का कि हमें अपनी वेल्थ का, हमें हम अपने हेल्थ का, हर चीज़ का ध्यान रखना चाहिए और ऐसे कोई कर्म मत करो जो गलत है। जो आप शास्त्रों में भी जाओगे तो वो एक श्राप को काटने के लिए लेडीज़ को ये चीज़ मिली थी कि भैया आप जो है वो मासिक धर्म आता है तो इसीलिए आप मासिक धर्म में सेवा पूजा नहीं कर सकते क्योंकि उस वक्त महिलाएं अशुद्ध होती हैं।
सो, आपके हिसाब से अवॉइड करना चाहिए मंदिर जाना अगर आपके पीरियड्स हैं, चाहे वो कोई भी मंदिर हो, इंक्लूडिंग योर घर का मंदिर।
बिल्कुल।
सो, आप जहाँ पर रहते हैं ना vrindavan में, वहाँ पर किसी से भी मिल लो, किसी भी आप ब्रिजवासी से मिलो, तो वो हर बार कोई चमत्कार की बात करता है कि यहाँ तो इतने चमत्कार होते हैं, ये हो गया वो हो गया। कोई चमत्कार ऐसा है जो आपने नोटिस किया हो या इसके बारे में आपने सुना हो जो आप शेयर करना चाहते हो?
देखिए, चमत्कार हमारे लिए होते हैं और ठाकुर जी की वो लीला है, तो हम किसी और की क्यों बात करेंगे। मैं अपने ऊपर बताऊं, मेरे साथ ही भगवान ने मतलब बिहारी जी ने बहुत सारी लीलाएं रची हैं। कोविड से एक साल पहले की बात है, जब कोविड आया था उसे एक साल पहले सेवा कर रहे थे, तो उस टाइम पर सुबह बिहारी जी को उठाना और रात्रि को शयन कराना, ये दोनों सेवा थी हमारे पास में। तो मैं और मेरे कज़न ब्रदर हैं, तो हम दोनों सेवा कर रहे थे उस टाइम पर। तो रात्रि में हम बिहारी जी की इत्र से मालिश करते हैं, तो मालिश के वक्त शायद मेरे पास कोई फ़ोन कॉल आया होगा, तो मैंने वो फ़ोन लेकर अपना वहीं रख दिया जो भी था। तो मैं जब बिहारी जी को शयन कराने के बाद घर चला गया, कपड़े चेंज कर रहा था, तो मेरे को ध्यान आया कि अरे मैं अपना फ़ोन तो कहीं भूल ही आया हूँ।
हम्म।
अब मेरे को थोड़ा थोड़ा सा याद था कि शायद वो बिहारी जी के पास होगा, वहाँ पर गर्भगृह में होगा अंदर फ़ोन, क्योंकि जब फ़ोन कॉल आएगा तो मैंने उस पर एक बार, दो बार, तीन बार रिंग करी, वो रिंग पूरी पूरी जा रही थी, तो मुझे लग रहा था कि वहीं पर है, लेकिन सडनली वो फ़ोन जो है स्विच ऑफ हो गया। अब जब वो फ़ोन स्विच ऑफ हो गया, जब मैं बार बार उस पर कॉल करूं तो फ़ोन स्विच ऑफ बता रहा है, फ़ोन स्विच ऑफ बता रहा है, बार बार मैं कॉल कर रहा हूँ, मैंने दस बारह बार कॉल करा। मेरे दिमाग में डाउट आया कि यार ये अगर गर्भगृह में है तो स्विच ऑफ तो हो नहीं सकता, तो इसका मतलब किसी के हाथ लग गया। मैं उस वक्त बिहारी जी को बड़ा मतलब कहूँ कि अपने आप को कोसूं, और बिहारी जी को कहते हैं ना जब एक मित्र बन जाते हैं हम उनकी सेवा करते करते, तो मैं कहूँ कि प्रभु ऐसा मत करो, मतलब कंगाली में आटा गीला वाले काम मत कराओ। एक तो अभी फ़ोन लिया था नया और आपने वो चोरी भी करा दिया, पता नहीं कहाँ गिरवा दिया, मुझे नहीं पता, मेरे को तो मेरा फ़ोन चाहिए।
हम्म।
तो ये बिहारी जी से हट भी करते हैं, हम उनसे ज़िद भी करते हैं, चाहे अपने लिए हो चाहे अपने किसी भक्त के लिए हो, तो उनके लिए भी ज़िद करते हैं कि श्रद्धालु आ रहे हैं कि प्रभु इनकी पूरी करो मन, मनोकामना। तो ये हट भी है क्योंकि हम उनके श्रीअंग सेवी रोज़ उनकी सेवा कर रहे हैं, तो इतना हक हम रखते हैं कि हम जो है उनसे कुछ भी मांग सकें।
हम्म।
तो मैं हट पे अड़ गया, मुझे नहीं पता, मुझे मेरा फ़ोन चाहिए। अब जैसे तैसे फ़ोन पे फ़ोन करता चला गया, पर स्विच ऑफ था फ़ोन। रात्रि हुई, अगले दिन मैं सुबह पहुंचा प्रभु के पास कि मुझे, मैं उनके शैया के पास जा रहा था प्रणाम करने के लिए, शयन कर रहे थे उनको। पहले सबसे पहले हम आचमन करा के उठाते हैं जल पिवा के, तो मैं उनको जल पिवाते पिवाते मैं उनसे कह रहा हूँ फ़ोन दिलवा दो, कहाँ है बताओ तो सही। अचानक मेरे पैर पे, मतलब मेरा जो पैर है मेरे फ़ोन से टकराया। मैंने अपने वो जल रखा, मैंने वो फ़ोन उठाया, मैंने चलो धन्यवाद मेरा फ़ोन मिला। लेकिन जब मैंने उसको जैसे ही ऑन करने के लिए मैं बटन दबा रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ वो फ़ोन ऑन था। उस पल मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मेरे आंखों से फिर से वापस से आंसू आए कि प्रभु ये कैसी लीला थी। रात में मैंने इतने कॉल्स किए हैं, मेरा फ़ोन स्विच ऑफ था, लेकिन अब जब मैं गर्भगृह में आया हूँ तो मेरा फ़ोन जो है वो पूरा चार्ज था, हंड्रेड परसेंट, उसमें एक भी परसेंट बैटरी कम नहीं थी, हंड्रेड परसेंट मेरा फ़ोन चार्ज था और वो ऑन था। ये मेरे साथ, मैं अभी भी आपको बता रहा हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, बहुत बड़ी लीला थी। तो प्रभु का भी एक अंदेशा था, मतलब एक उन्होंने संदेश दिया मेरे को मुस्कुराते हुए कि भैया रात में तेरा फ़ोन वो डिस्टर्ब कर रहा हूँ, वो परेशान कर रहा हूँ, वो तंग कर रहा हूँ, मैं जो है ना तो सो पा रहा हूँ, शयन कर पा रहा हूँ, ना ही मैं निधिवन जा पा रहा हूँ, तो मैंने वह स्विच ऑफ कर दिया। और अब मैं जब सुबह आया हूँ तो मैंने तेरा फ़ोन चार्ज करके रख दिया कि तू ज़रूरत पड़ेगी, तू पूरे दिन मेरी सेवा में रहेगा रात्रि तक, तो तू फ़ोन भी चार्ज ना कर पाएगा, तो मैंने तेरा फ़ोन भी चार्ज कर दिया और एज इट इज़ तेरा फ़ोन तो वापस लौटा दिया क्योंकि तू मेरे पीछे पड़ गया। तो वो जो थी लीला, मतलब कितनी बार मैं उनको प्रणाम करूं कि प्रभु मेरा वो फ़ोन आपने वापस दिला दिया। ऐसी बहुत सारी लीलाएं हैं ऐसे, और ऐसे कई चमत्कार तो ऐसे हैं जो मैंने जानबूझकर उनके साथ खेला हूं कि प्रभु अब चमत्कार दिखाओ, मुझे दर्शन करने चमत्कारी। तो ऐसे बिल्कुल।
टेस्ट किया है आपने और उसमें पास हुए। अच्छा, ये भी होता है ना, जिसके साथ हुआ है इसका एहसास भी उसे ही है और इसमें विश्वास भी उसे है। कई लोग ऐसे बोलते हैं कि ऐसा थोड़ी होता है, जैसे आपने ही बोला ना, आपने कई बार टेस्ट करने के लिए ऐसा बोला कि अब करके दिखाओ और उन्होंने कर भी दिया। तो जिसने इस चीज़ को एहसास किया है वही इस बात को समझ भी पाता है कि ये क्या लीला होती है।
देखिए, एक सवाल था आपका कि बिहारी जी में इतनी भीड़ क्यों होती है? तो बिहारी जी में भीड़ इसीलिए होती है कि बिहारी जी ने इतने भक्तों को एहसास दिलाया, इतने भक्तों को अपनी लीला के दर्शन कराए हैं कि ऐसे ऐसे भक्त हैं जिनकी जो vrindavan आ रहे हैं और बड़े भाव के साथ आ रहे हैं, लेकिन कुछ नेगेटिविटी उनके साथ थी, कुछ नेगेटिव वाइब्स उनके साथ थी कि पूरी की पूरी उनकी गाड़ी डैमेज हो गई, पूरी की पूरी गाड़ी का बीमा नहीं मिला, पूरी की पूरी ख़त्म हो गई, लेकिन उनको खरोंच भी नहीं आई। ऐसी बहुत सारी लीलाएं हैं। सोलह वर्षों तक तप करने के बाद भी एक किसी को पुत्र रत्न प्राप्त नहीं हो रहा था, लेकिन अभी कुछ महीने पहले ही सोलह वर्ष के बाद एक पुत्री के रूप में उनके यहाँ एक पुत-, मतलब एक बालिका ने जन्म लिया और वो बड़े खुश हैं कि हमारे सोलह वर्ष बाद उन्होंने बिहारी जी के जो है वो स्वास्तिक रखे। हमारे यहाँ हर पूजा का अपना एक महत्व है, हर पूजा का एक अपना एक कार्य है कि ठाकुर जी की मनोकामना पूजन कैसे होता है। तो पुत्री के लिए, बच्चे के लिए उन्होंने रखा था, तो गोबर के सतिये बनते हैं, वो गोबर के सतिये और बिहारी जी की मनोकामना दहलीज पूजन उन्होंने किया, तो उससे ठाकुर जी ने उनको पुत्र रत्न, पुत्री रत्न की प्राप्ति भी कराई। तो ये ऐसी काफ़ी सारी लीलाएं हैं जो बिहारी जी भक्तों के साथ करते हैं, इसीलिए भक्त जो आते हैं।
बिहारी जी को इत्र भी बहुत पसंद है। कोई ऐसा पर्टिकुलर इत्र है क्या जो बिहारी जी बहुत पसंद करते हैं?
देखिए, ठाकुर जी को चाहे आप अपने घर में हो चाहे मंदिर में हो, आप अपने घर में भी ठाकुर जी को सीजनल इत्र लगाइए जो सीज़न के हिसाब से होते हैं। जैसे जब ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो बिहारी जी को हम रूह खस लगाते हैं, वो सबसे प्रिय बिहारी जी का रूह खस है उस टाइम। गुलाब लगाते हैं, केवड़ा लगाते हैं, क्योंकि इनकी जो तासीर होती है वो ठंडी होती है। और जब सर्दी आ जाती है बहुत ज़्यादा तो बिहारी जी को हिना और केसर लगता है। तो ये जैसे इस वक्त जो सीज़न चल रहा है, मिक्स चल रहा है, तो इस वक्त गुलाब का इत्र सबसे ज़्यादा यूज़ में लिया जाता है। गुलाब की तासीर भी हल्की हल्की ठंडक देती है ठाकुर जी को, तो सीजनल इत्र लगाते हैं और वही उनको प्रिय है। जैसे गुलाब हो गया, रूखस हो गया, केवड़ा हो गया, हिना हो गया, केसर हो गया, ये बिहारी जी को इत्र प्रिय हैं। और आप हमें सभी को अपने घर में अपने लड्डू गोपाल जी की भी इत्र सेवा करनी चाहिए, ताकि जिस पल आप अपने लड्डू गोपाल जी के इत्र से मालिश करो अपने फिंगर से, उस पल आप उनसे जो भी मांगोगे, क्योंकि इतना हमको ठाकुर जी को रिलैक्स देना है उनकी बॉडी को, उनके श्रीअंग को, कि हम उनसे प्रार्थना कर सकते हैं वहाँ पर कि प्रभु ये मेरी मनोकामना है। और कुछ भी ना हो तो बिल्कुल निस्वार्थ भाव से आप सेवा करिए, लेकिन रेगुलर डेली प्रतिदिन अपने घर में इत्र सेवा करनी चाहिए अपने भगवान की।
क्या बात है। आपने जो बोला ना कि आप उनकी सेवा करते करते मांग लो, तो मतलब बेसिकली वो इतने भोले हैं कि आपको बात, हाँ हाँ ठीक है, अच्छा ठीक है, ठीक है, ले लो, ऐसा रिलैक्स कर दो आप उनको एकदम।
देखिए, रिझाना आना चाहिए।
हम्म।
आप भगवान से कुछ भी मांग सकते हो और वो आपको ज़रूर देंगे। आपको रिझाना आना चाहिए, आपकी भक्ति में इतनी शक्ति होनी चाहिए, आपकी इतनी प्रार्थना में शक्ति होनी चाहिए कि आप उनको रिझा सकें। आपको आपके प्रेम में इतना ताकत होनी चाहिए कि आप उनको मना सकें। बच्चे को मनाना आसान भी नहीं है और बड़ा मुश्किल भी नहीं है, लेकिन बशर्ते आपके अंदर वो आ, पावर होनी चाहिए कि आप उसको मना सकें, और वो पावर, वो शक्ति आपको भक्ति से ही मिलेगी।
हम्म। निधिवन की बात करें अगर हम, निधिवन के भी बहुत सारे you know लीलाएं हैं, बहुत सारी बातें होती हैं। अगर आप कुछ निधिवन के बारे में बताना चाहें जो आपने एक्सपीरियंस किया है, आपको लगता है कि हाँ इस बात में इतनी सच्चाई गारंटीड है।
देखिए, जी न्यूज़ वालों ने और काफ़ी चैनल्स ने, जो न्यूज़ चैनल्स ने एक डॉक्यूमेंट्री अपनी बनाई हुई है निधिवन के ऊपर। उसको डॉक्यूमेंट्री को आप अगर जब सर्च करेंगे, देखेंगे, तो आप देखेंगे कि रात्रि में जो रंग महल है, जो राधा रानी का स्थान है, वहाँ पर सब चीज़ें स्थिर रूप से रखी जाती हैं। वहाँ दातुन भी रखा जाता है, शयन के लड्डू भी रखे जाते हैं, जल भी रखा जाता है, पान का बीड़ा भी रखा जाता है, उनकी चूड़ियाँ, उनके कंगन, उनकी साड़ी, सब कुछ व्यस्त तरीके से, ढंग से, अच्छे से रखी जाती है। लेकिन जब सुबह जब चार बजे के भोर के अराउंड जब गेट खुलता है और निधिवन के जब सब ताले लग जाते हैं और उनके दो ही रास्ते हैं, तो वहाँ पर जो है उनकी पूरी टीम बैठी हुई थी। तो जब उनके वो रात भर सोए नहीं थे, तो उसके बाद जब वो अंदर प्रवेश करते हैं और जब ताला खुलता है तो प्रतिदिन आपको देखने को मिलेगा कि दातुन यूज़ करी हुई है, लड्डू खाया हुआ है, पान का बीड़ा चबाया हुआ है, जल ग्रहण किया हुआ है, और जो उनकी साड़ी है, जो उनकी चूड़ियां हैं, कोई चटकी हुई है और या साड़ी अस्त व्यस्त मिलती है, क्योंकि राधा रानी जो है वो महारास में जाती है निधिवन में। और आज भी वहाँ पर महारास के जो दर्शन है निधिवन में, महारास का जो स्थान है, स्थली है जहाँ पर महारास करते हैं, वहाँ पर आज भी सुबह सुबह आपको छोटे छोटे पद चिन्ह मिलेंगे, आपको पैरों के निशान मिलेंगे देखने को। तो निधिवन जो है और वो जितनी भी लता पता है आप देखेंगे सब नतमस्तक है, सब झुकी हुई हैं, क्योंकि ये सब गोपियां हैं, ये सब ठाकुर जी के उस महारास का एक हिस्सा है। जब रात्रि में होता है और जितने भी आसपास के मकाने हैं वो सभी अपनी खिड़कियां बंद कर देते हैं और उनको आज भी चूड़ी की या पायल की या महारास की या बांसुरी की धुन आज भी सुनाई देती है। लेकिन वो भी उनके ऊपर कृपा है जो वहाँ रह रहे हैं, लेकिन उसको सिर्फ आप महसूस कर सकते हो भाव के साथ, देख नहीं सकते। कई बार तो वहाँ रहने वालों को वहाँ पर जो है कंगन मिले हैं, प्रसादी पायल मिली है बिखरी हुई, तो ये सब एक कृपा है ठाकुर जी की। और एक सबसे बड़ी जो लीला आपने बात करी है, <clears throat> कई बार ऐसा भी देखने को मिला है कि जितना जल, जितना जो है शैन का लड्डू और जितना जो पान का बीड़ा बिहारी जी में चबा हुआ और पाया हुआ है, उतना ही निधिवन में राधा रानी का है। यानी कि बिहारी जी और राधा रानी ने उतना उतना प्रसाद भी पाया। तो ये सारी लीलाएं भी देखने वाली हैं और इनको आप महसूस कर सकते हो। और जब आप इनको महसूस करते हो, साक्षात इनके प्रत्यक्ष दर्शन करते हो, तो आपको पता चलता है कि कोई है जो हमारे साथ है, कोई है जो हमें अपने दर्शन दे रहा है, कोई है जिसके साथ, जिसके श्री चरणों में सदैव हमें रहना है।
बट जैसे आपने बोला देख नहीं सकते, कई लोग चैलेंज करना चाहते हैं, कई लोग ये बोलते हैं कि हमें देखना है, दिखाओ हमें। जैसे आपने भी कहा कि आप टेस्ट करना चाहते हो कई जगह पे, आप टेस्ट करते भी हो, तो ऐसा क्यों नहीं है कि हम वो चीज़ देख भी सकते हैं?
<clears throat> देखिए, आप सबसे पहली बात तो हम जिस युग में रह रहे हैं वो कलयुग है। क्या हम इतने शुद्ध हैं, क्या हम इतने पवित्र हैं कि हम ठाकुर जी हमारे सामने प्रकट हो जाएं और हमें दर्शन देने? लेकिन आज भी ठाकुर जी अपने भक्तों को दर्शन देते हैं। कई बार आप देखिएगा कि ऐसे ऐसे भक्तों ने मुझे चमत्कार बताया कि भैया हम रात में जा रहे थे और सुनसान इलाका था, कोई बाबा जी, कोई संत हमारे सामने आया और उसने हमको बोला और गाड़ी रुकवाई, हमने गाड़ी रोकी भी डरते डरते, उसने बोला तुम गलत आ रहे हो, तुम यहाँ से नहीं उधर से जाओ। उन्होंने अपना डायरेक्शन चेंज किया और जब बाद में पता चलता है तो वो रास्ता जंगल की ओर जा रहा था। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो हैं प्रत्यक्ष रूप में दर्शन देते हैं, वरना ठाकुर जी से अगर आप लाड़ लड़ाओगे ना तो स्वप्न में दर्शन आपको ज़रूर मिलेंगे। और वो स्वप्न के दर्शन प्रत्यक्ष दर्शन ही है कि ठाकुर जी आपको स्वप्न में आके कुछ संबोधित कर रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं। अगर आपको डांटते भी हैं, बहुत लोग कहते हैं, भक्त कहते हैं कि बिहारी जी हमें स्वप्न में दर्शन दिए और लेकिन हमको डांट रहे थे, तो ये गलत तो नहीं है। तो मेरा ये कहना है कि बिल्कुल गलत नहीं है। भगवान अगर स्वप्न में आके भी आपको डांट रहे हैं ना, तो सबसे पहले तो उनको प्रणाम करो, सबसे पहले तो उनको मतलब उनको धन्यवाद करो कि प्रभु आप आए तो सही, और अगर डांट रहे हैं जिस चीज़ के लिए उसको बदलो, क्योंकि भगवान आपके ऊपर पूरी पूरी निगाह रख के बैठे हैं।
आए तो सही। हम्म।
ठाकुर जी अपने हर भक्त पर ध्यान देते हैं। इसी के मैं एक दर्शन में एक चमत्कार और ऐड करना चाहूँगा, एक लीला कि जब रात्रि में हम शयन करा रहे थे तो हम देख रहे थे कुछ दिनों से कि सुबह भी हम आते थे बिहारी जी को उठाने के लिए, तो रात्रि में शयन करा के बंद करके जाते तो सुबह भी हम ही खोलते थे, हम ही अंदर जाते। तो हम देख रहे थे कि एक बॉक्स में से शयन का ही लड्डू सिर्फ एक ही बॉक्स से खा रहे हैं बिहारी जी और किसी से नहीं खा रहे हैं। ठीक है, आठ दस वहाँ पर बॉक्सेस रखे रहते हैं, लेकिन एक ही बॉक्स को रोज खोल रहे हैं, रोज उसमें से लीला हो रही है। तो बस एक अपने मन में भी आया कि प्रभु ऐसी लीला के विचित्र लीला जो एक अलग ही लीला है, इसके दर्शन अब हमें करने हैं। जैसे मैंने बताया था, तो हम उनके साथ कभी-कभी खेलते हैं। तो मैं उस बॉक्स को जो है रात्रि में रख गया और उसके ऊपर छः सात बॉक्स और चिन के चला गया कि अब ये सबसे नीचे है, अब आप इसको कैसे हटाओगे और इसको कैसे खाओगे, ये मुझे देखना है। हम जब शयन कराते हैं बिहारी जी को तो हम सिंहासन पे एक चादर भी बिछाते हैं। तो जो मेरे साथ में मेरे ब्रदर थे, कज़न ब्रदर भैया, तो वो जो है उन्होंने जो है चादर बिछा रहे थे। तो मैंने बोला उनको कि चादर नहीं बिछाते हैं, ऐसा करते हैं हम चले चलते हैं चादर, क्योंकि सुबह तो हम आएंगे ही तो हम बिछा देंगे। तो उन्होंने मुझे बोला कि अरे नहीं, क्या पता बिहारी जी का मन करा और नींद नहीं आई, उठ के वो सिंहासन पे बैठे तो चादर नहीं बिछी होगी। मैंने कहा अगर आपके मन में ऐसा भाव आ रहा है तो आप ज़रूर चादर बिछाई। उन्होंने चादर बिछाई, हम चले गए। रात में नींद भी नहीं ढंग से आई कि लीला के दर्शन करने हैं। सुबह सबसे पहले जब पहुंचे, उनके दर्शन करे, वहां पर जाके जब प्रणाम किया और उसके बाद जब वो बॉक्स पे निगाह देखी तो मैंने ये देखा कि वो जो छः सात बॉक्स थे वो एज इट इज़ किसी ने उठा के अलग रख दिए हैं, उसमें से एक भी ना गिरा है ना उधर, और सिर्फ वही बॉक्स जो है नीचे से वो खुला हुआ है और उसमें आधा लड्डू गायब है, आधा वहाँ पर रखा हुआ है। वो आधा लड्डू जो गायब है वो हमको मिलता है सिंहासन पर। यानी बिहारी जी के ये प्रत्यक्ष दर्शन है, इसको समझना आना चाहिए कि प्रभु ने एक साथ दो लीला दिखाई कि वो छह सात बॉक्स हटा के उन्होंने एक तो सबसे पहले उसी बॉक्स में से खाया और दूसरा उन्होंने बोला देखो तुम चादर नहीं बिछा के जा रहे थे, फिर बाद में तुम चादर बिछा के कि कहीं मैं सिंहासन पे बैठूंगा तो देखो आज मैं सिंहासन पे बैठ भी रहा हूं और यहीं बैठ के मैंने ये प्रसाद पाया, तो अगली बार से चादर भी बिछा के जाना। तो जो ये दर्शन होते हैं ना, उसमें कुछ नहीं होता, उसमें आप मंत्र मुग्ध कह लीजिए या आप कह लीजिए कि होश खो देते हैं अपने। आप सिर्फ उस वक्त बिहारी जी के लीला के दर्शन करते हो और अपने आप को इतना आ, मतलब ये कह लीजिए सौभाग्यशाली समझते हो कि आपको वो लीला के दर्शन हो रहे हैं। कोई भी भक्त बिहारी जी के दर्शन बड़े आसानी से कर सकता है, प्रत्यक्ष दर्शन अपने स्वप्न में भी और साक्षात भी। बस एक बार उनका भक्त, उनका दीवाना बनकर तो देखिए, भक्त से भी ऊपर एक कैटेगरी आती है जिसको हम बोलते हैं दीवाना, उनका दीवाना बनके तो देखिए, उनसे प्रेम करके तो देखिए, साक्षात दर्शन देंगे ठाकुर जी और कहीं भी साथ नहीं छोड़ेंगे।
हम्म।
मैं हमेशा कहता हूं कि बच्चों को भी हर किसी को भी जिसको लगता है, चाहे वो लड़कियां हैं, बालिकाएं हैं, चाहे वो मेल हैं, फीमेल हैं, जो भी हैं, हर कोई बिहारी जी को अपना मित्र बनाइए, ज़रूर बनाइए, उनके साथ एक रिश्ता कायम कीजिए। आप उनको पिता मानिए, अपना पुत्र मानिए, अपना मित्र मानिए, अपना सखा मानिए, अपना भाई मानिए, कुछ भी मानिए पर मानिए, ताकि कल को जैसे अभी रक्षाबंधन निकल के गया है, भाई मानिए, उनके लिए राखियां बेचती हैं, उनकी कितनी बहनें, क्यों? क्योंकि उनकी रक्षा चाहती हैं कि वो बिहारी जी करें। तो स्वयं बिहारी जी आपकी रक्षा करेंगे, जैसे द्रौपदी की रक्षा भगवान कृष्ण ने करी थी जब उनको चीर की ज़रूरत थी और एक चीर से सिर्फ एक छोटा सा चीर ही बांधा था द्रौपदी ने भगवान कृष्ण को, लेकिन उसके बाद उन्होंने पूरी लाइन लगा दी थी। तो ऐसा भाव रखिए। और बच्चों को, जैसा आजकल मैं तो कहता हूं कि जो डोरेमोन वाला भाव है कि डोरेमोन के पास गैजेट्स होते हैं, सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है नो, नोबिता की, तो सिर्फ और सिर्फ बिहारी जी से भी ऐसी मित्रता कीजिए कि आपने उनको अपना डोरेमोन माना हुआ है। और बिहारी जी छोटे बच्चों के लिए कि प्रभु आप ही मेरे डो, डोरेमोन हो और मेरे जब भी संकट में फंसूंगा आप ही मुझे बचाओगे। तो भगवान के पास सारे गैजेट्स हैं, सारी समस्याओं का समाधान है, सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है, सिर्फ आपको उनसे रिश्ता कायम करना पड़ेगा सच्चे दिल से।
तो अगर शिजुका चाहिए तो वो भी दिलवा देंगे।
बिल्कुल दिलवा देंगे, बिल्कुल दिलवा देंगे और अच्छी दिलवाएंगे जो आपके लिए परफेक्ट है।
<laughs> वाह। तो सभी बच्चे जो देख रहे हैं, आपको पता है आप किसके आगे आपको अपनी सही जगह से भाव रखना है। लेकिन इतने सारे जो मंदिर हैं, अगर मैं आपसे बोलूँ एक कोई शख्स जो है वो धाम आ रहा है, तो कौन से ऐसे मंदिर है जो आपको लगता है कि ये तो विजिट करके जाने ही चाहिए, तब आपकी यात्रा को मैं कंप्लीट कहूँगा?
देखिए, vrindavan में काफ़ी प्राचीन मंदिर हैं और सबसे पहले फोकस प्राचीन मंदिरों पे करना चाहिए। आप श्री निधिवन राज जाइए, आप Banke Bihari जी के दर्शन कीजिए, आप राधा वल्लभ जी के करिए, राधा रमन जी के कीजिए, राधा दामोदर जी के कीजिए, सेवा कुंज के दर्शन कीजिए। ऐसे vrindavan में गोपीनाथ जी के दर्शन है, गोपेश्वर महादेव के दर्शन है, ऐसे अन्य काफ़ी मंदिर हैं, सबका नाम लेना तो इतना ईजी नहीं है। जितने भी प्राचीन मंदिर है, मदन मोहन जी का मंदिर है, उनके दर्शन ज़रूर कीजिए। और हो सकता है एक बार में आप ना कर पाएँ, आपका इतना लंबा टाइम ना मिले आपको रहने के लिए, क्योंकि ये एक दिन के दर्शन नहीं है। इसके बाद फिर आप vrindavan से अगर बाहर जाते हैं थोड़ा सा, तो वो भी आपको करना है, तो बरसाना ज़रूर जाइए। बरसाना जाना ज़रूरी है और बरसाने के बिना दर्शन आपके अधूरे हैं, क्योंकि राधा रानी बरसाने में ही मिलेंगी और vrindavan में भ्रमण करती हुई। तो बरसाना भी दर्शन कीजिए, गोवर्धन जी भी जाइए, रमन रेती जाइए, भांडीरवन जाइए, जहाँ की अपनी एक लीला है राधा और कृष्ण की। तो ऐसे अनेकों मंदिर हैं प्राचीन ब्रिज में, चौरासी कोस की जो पूरी परिक्रमा है उसमें काफ़ी मंदिर ऐसे आते हैं जिनके प्राचीन मंदिर, जिनके दर्शन करना ही आप मानिए कि आपने ब्रिज की यात्रा कंप्लीट की है।
क्या बात। एक मंदिर और था मुझे, मैं जब आया था vrindavan तो जिस ई रिक्शा में मैं घूम रहा था उस ई रिक्शा वाले ने मुझे दूर से दिखाया और बोला कि ये भूतों वाला मंदिर है, भूतों ने रातों रात इस मंदिर का निर्माण किया। तो ये भूतों वाला मंदिर कौन सा है?
देखिए, गोपेश्वर महादेव के पास में एक गली है जिसको बोलते हैं भूत गली।
हम्म।
तो ये मंदिर वहाँ पर है और वहाँ की जो है अनेकों लीलाएं हैं जो मतलब मैं ये कहूँगा कि वहाँ पर आप जाओ, आप प्रणाम करो, बिहारी जी मतलब ठाकुर जी की इतनी कृपा है वहाँ पर, उस गली में भी आप जाओगे तो आपको एक अलग ही अनुभूति होगी, आपको एक अलग ही एहसास होगा कि ऐसा नहीं है कि आपको वहाँ भूत मिल जाएंगे, ये मिल जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन आपको एक अलग ही अनुभूति होगी। और हर शख्स को, हर भक्त को एक अलग अनुभूति होती है, इससे नहीं सबको सेम होगी। किसी को वहाँ पर जो है पॉजिटिव वाइब्स मिलेगी, किसी को ऐसा लगेगा मैं बिल्कुल नॉर्मल हूँ। नेगेटिव वाइब्स तो पूरे vrindavan में कहीं मिल ही नहीं सकती है।
सो प्रेमानंद महाराज जी जो हैं, उनसे आपकी भेंट हुई कभी, आपकी मुलाकात हुई? उनकी जो वीडियोस हैं, जो उनके लेसन्स हैं, आप तक पहुंचते हैं, आप देखते हो, क्या बोलोगे आप उनके बारे में?
देखिए, मुलाकात तो मेरी पर्सनली कभी उनसे नहीं हुई है, लेकिन बड़ा अच्छा लगता है उनको सुनना। और इतने जनमानस उनके भक्त बन चुके हैं, उनकी बातों पर, बातों को सुनते हैं। मेरा एक ही चीज़ मानना है कि अगर जितने भी भक्त लोग, जितने भी अनुयायी उनको सुन रहे हैं, अगर वो सभी उन चीज़ों पर अमल करना शुरू कर दें तो बहुत सारी चीज़ें अपने आप सुधर जाएगी। जैसे उनकी चीज़ें हैं कि नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, एग नहीं खाना चाहिए, अल्कोहल नहीं लेना चाहिए। इन चीज़ों के साथ साथ आपको पराई स्त्री हो गया या किसी भी चीज़, पराया धन हो गया, यानी कि आप अगर अपने जीवन में वो सारी चीज़ों को अमल कर लें तो आप एक शुद्ध शाकाहारी भी बन जाएंगे और पवित्र भी बन जाएंगे। हमारे लिए सबसे ज़रूरी इस वक्त एक ही चीज़ है कि अगर हमें ठाकुर जी को पाना है, भक्ति पानी है, तो हमें अपने आप को शुद्ध और पवित्र करना पड़ेगा। और आचरण से ही हम अपने आप को शुद्ध और पवित्र कर सकते हैं। जब मन की शुद्धि, तन की शुद्धि और धन की शुद्धि। मन की शुद्धि जाप से होती है कि आप ठाकुर जी का नाम जाप कीजिए। तन की शुद्धि उस शारीरिक सेवा करने से होती है कि आप उनको सुबह उठा रहे हो, उनको स्नान ध्यान करा रहे हो, उनके लिए भोजन बना रहे हो, उनके लिए अच्छे अच्छे पकवान बना रहे हो, उनके लिए छप्पन भोग बना रहे हो, आप मेहनत कर रहे हो, vrindavan में लाइन में लग रहे हो, दर्शन करने आ रहे हो, ये सारी चीज़ें आप कर रहे हो, इससे आपकी तन की शुद्धि है। जब आप vrindavan में पैदल चलते हैं तो ब्रिज की जो रज है वो आपके जो है लगती है शरीर पर, उड़ के भी लगती है और वैसे लगती है। तो जब vrindavan में जब रज को आप प्रणाम करते हो तो आप अपने तन की शुद्धि करते हो। और धन की शुद्धि होती है दो चीज़ों से, एक दान से कि आप जो भी हम धन कमाते हैं हमें वो जो है वो आध्यात्मिक उसमें हमें जो है किसी मंदिर में या सेवा में, ठाकुर जी की सेवा में हमें वो धन लगाना चाहिए। और दूसरा उसको कमाने का जो हमारा ज़रिया है वो भी शुद्ध होना चाहिए।
राइट।
तो इससे तन मन धन की आप शुद्धि करते हो। जब ये सारी चीज़ें हो जाएंगी तो इंसान जो है वैसे ही सुधर जाएगा।
एक महाराज जी और है जिनकी वीडियो social media पे काफ़ी वायरल होती है, वो है अनिरुद्ध आचार्य जी।
जी।
बिस्किट को वो संधि विच्छेद करके बोलते हैं कि वो विष किट है, यानी कि उसके अंदर ही विष है, तो आप ये मत खाओ। तो अनिरुद्ध आचार्य जी के बारे में आप क्या बोलोगे, क्योंकि वो भी vrindavan में ही अपने you know रहते भी हैं और उनके जो सारे कार्यक्रम है वो भी वहीं होते हैं। तो आप बिस्किट खाते हो?
देखिए, इसके लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर वो बिस्किट सही तरीके से बना हुआ है, जैसे आटे का है या मैदे का है, तो मुझे नहीं लगता कि उसको खाने में कोई हमें दोष है। बाकी अगर उनको बताने का जो उनका तरीका है वो तो फिर अद्भुत है, अलग ही है। और दूसरी चीज़ सबसे बड़ी ये है कि उनका एक वृद्धाश्रम चलता है और वो जो सबसे बड़ी सेवा है वो वृद्धाश्रम की जो सेवा वो कर रहे हैं, वहाँ पे वृद्ध जितनी भी महिलाएं रह रही हैं, जो बुजुर्ग लोग वहाँ रह रहे हैं, उनको उन्होंने रहने के लिए एक स्थान दिया है।
हम्म।
तो एक तरीके से ये न, जो है नर सेवा करके आप नारायण की प्राप्ति कर रहे हैं, आप मनुष्य सेवा करके आप ठाकुर जी की प्राप्ति कर रहे हैं। ये बहुत बड़ी सेवा है कि जिनके पास घर नहीं है, हम कहते हैं कि हमें रोटी कपड़ा मकान भगवान देते हैं, तो अगर आप किसी को रोटी कपड़ा और मकान दे रहे हैं तो उसके लिए आप चाहे भगवान बन गए हैं, लेकिन जो ऊपर बैठा भगवान है वो आपसे बहुत खुश होता है। और उसके साथ साथ उनकी रसोई भी चलती है, जो मैंने सुना है ट्वेंटी फोर आवर चलती है, और उसमें जो भोजन है वो भी बड़ा शुद्ध तरीके से बनता है, बड़े अच्छे तरीके से बनता है और बड़ा ही अच्छा भोजन है वो जो भोजन कराते हैं भक्तों को, और उसकी कोई कॉस्टिंग नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट चलती है। तो ये एक सेवा जो मैंने बताया कि रोटी कपड़ा मकान, तो जब रोटी कपड़ा और मकान यानी कि आप रोटी भी किसी को पवा रहे हो, तो ये इससे बढ़कर सेवा और नहीं हो सकती। और ठाकुर जी की असीम कृपा उनके साथ है और आगे भी बनी रहेगी।
Nitin जी, एक चीज़ मुझे और आपसे पूछनी थी, क्योंकि आपने भी social media पे देखा, हम सब भी फॉलो कर रहे हैं, जानी ने रो रो कर समुंदर भर दिए, ये गाना गाने वाले बी प्राक जो है, ये एकदम से राधा रानी का नाम जपने लग गए, सारे मंदिरों में जा रहे हैं vrindavan के। तो क्या लगता है आपको, क्या रीज़न है कि इतना बड़ा you know Bollywood singer अब वो भजन भी गा रहा है, वो मंदिरों में भी जा रहा है?
देखिए, आते वो vrindavan पहले भी थे, अमूमन दर्शन करते थे, लेकिन जब मतलब चुपचाप निकल जाते थे। धीरे धीरे अब social media के उसकी वजह से वो दिखने लगे, वायरल होने लगे। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है रियलाइजेशन। रियलाइजेशन ये इस चीज़ का कि हमें एक्चुअल में रियलाइज़ हुआ कि हमें कि हम जो है वो हमारा जो मनुष्य जीवन हमें मिला है वो किस पर्पस से मिला है, किस चीज़ के लिए मिला है। हम काम कर रहे हैं वो सब कुछ है, लेकिन उस काम के साथ साथ अगर हम ठाकुर जी को नहीं पकड़ेंगे, उनका हाथ नहीं पकड़ेंगे, उनके श्री चरणों पे नहीं जाएंगे, उनके दर्शन नहीं करेंगे, तो निराधार है, बेकार है सब कुछ। तो इसीलिए उनको भी ये रियलाइजेशन हुआ कि असली जो सुख, मतलब उनको चाहे वो मुंबई की लाइफ में रहते हैं, लेकिन वहाँ पर उनको सब कुछ मिल सकता है, समृद्धि मिल सकती है, वैभव मिल सकता है, लेकिन वहाँ पर उनको सुकून नहीं मिल सकता। तो जो असली सुकून है वो उसी जगह मिल सकता है जहाँ पर आके वो ठाकुर जी का नाम लें और सबसे अलग होकर वो वहाँ पर वक्त व्यतीत करें, व्यक्त बन, व्यतीत करें, तो वहाँ पर उनको सुख मिल सकता है, वहाँ पर उनको शांति मिल सकती है, वहाँ पर उनको सुकून मिल सकता है। तो जब वो श्री vrindavan धाम में आने लगे, फिर अपनी फैमिली के साथ आने लगे, तो आज वो इतने भक्त बिहारी जी के बन चुके हैं। बिहारी जी ने भी उनको पकड़ लिया और बिहारी जी ने भी उन पर इतनी कृपा करी कि वो बिहारी जी का भी उन्होंने रिसेंटली फूल बंगला बनवाया था, ठाकुर जी को सेवा समर्पित करी थी और धन्यवाद के रूप में करी थी कि प्रभु आज मैं जो भी हूँ, जिस मुकाम पर भी हूँ, आपकी बदौलत हूँ, और ऐसे ही मुझे आप अपने श्री चरणों में स्थान दें कि मैं जो रोते हुए या बॉलीवुड के जो गाने में बना रहा था, आज मैं ऐसी कुछ चीज़ें ला रहा हूँ जिसको लोग गुनगुना रहे हैं। और अब मुझे लगता है बी प्राक के जो लोग जो उनके जो फॉलोअर्स हैं वो एक तरीके से जो ठाकुर जी के जो भक्त हैं अब वो उनको अब जो है उनको उन गानों से नहीं जानते जो बॉलीवुड के हैं, अब वो जानते हैं राधा। तो जो राधा रानी के ऊपर और जो कृष्ण जी के ऊपर, जो Banke Bihari जी के ऊपर जो उन्होंने भजन गाए हैं, अब उनसे उनकी पहचान एक अलग ही बनने लगी और ये बहुत ही अच्छी और पॉजिटिव बात है।
राइट। Janmashtami आने वाली है। Janmashtami एक ऐसा त्यौहार है जो हर हिंदू जो है वो गर्व से मनाता है, इंतज़ार करता है, खुशियाँ होती हैं घरों में, खाने पीने के पकवान बनते हैं। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा Krishna Janmashtami, इसका अगर आप थोड़ा सा एक्सप्लेन कर पाएँ क्या महत्व है हम सबके जीवन में।
देखिए, श्री Krishna Janmashtami का हमारे लिए सबसे बड़ा महत्व है और उसका सबसे बड़ा महत्व इसलिए है क्योंकि जिनकी हम आराधना करते हैं, हम Banke Bihari जी के अगर भक्त हैं, Banke Bihari जी की आराधना करते हैं, तो मूल स्वरूप Banke Bihari जी में मूल स्वरूप हम जाएंगे तो राधा और कृष्ण हैं। तो हमारे लिए कृष्ण जी का जो जन्म है, उत्सव है, उसको हमें अपने जन्म उत्सव, अपने एनिवर्सरी हो गई, इन सबसे ज़्यादा मनाना चाहिए क्योंकि वो हमारे इष्ट हैं, वो हमारे परम आराध्य हैं, हम उन्हीं के ही बच्चे हैं, हम उन्हीं के ही भक्त हैं जो हम चीज़ें सीख रहे हैं। और अगर हम जो है आध्यात्मिक उस पर जाएंगे तो श्री Krishna Janmashtami का व्रत भी रखना चाहिए, श्री Krishna Janmashtami को Banke Bihari मंदिर में भी सेलिब्रेट करना चाहिए और श्री Krishna Janmashtami को आप अपने घर के पास किसी भी मंदिर में, जहाँ पर राधा कृष्ण मंदिर हो या प्राचीन कोई भी मंदिर हो, वहाँ पर मनाना चाहिए। और नहीं तो अपने घर में अपने लड्डू गोपाल जी, अपने युगल सरकार, युगल जोड़ी के साथ सेलिब्रेट करना ज़रूर चाहिए।
क्या क्या ऐसी टिप्स हैं जो आप देना चाहोगे कि Janmashtami पर ये तो आपको करना ही चाहिए, जिससे लड्डू गोपाल थोड़ी जल्दी मान जाएंगे आपकी बात?
देखिए, सर्वप्रथम तो जिस दिन श्री Krishna Janmashtami है, अपने ठाकुर जी को बढ़िया स्नान वगैरह कराइए सुबह के टाइम। उसके बाद उनको पीले वस्त्र पहनाइए, पीला पीताम्बर उनको धारण कराइए, पीले वस्त्र, पीली पोशाक उनको धारण कराइए येलो कलर की। उसके पश्चात जो है उस दिन ठाकुर जी को छप्पन भोग भोग लगाइए, व्यंजन भोग लगाइए छप्पन प्रकार के। और नहीं तो उनके लिए बढ़िया मीठे बनाइए, उनके लिए पूड़ी बनाइए, यानी पक्का प्रसाद हम जिसको कहते हैं वो बनाइए, उनके लिए भोग लगाइए। उसके पश्चात जो है जब रात्रि तक आपको सेवा ऐसे ही करनी है, उसके पश्चात रात्रि को बारह बजे के लगभग उनको वापस से उठाकर उनका महाभिषेक करना चाहिए पंचामृत से। दूध, दही, शहद, बूरा घी, इनसे पंचामृत करना चाहिए और उस पंचामृत से आपको अपना व्रत भी ओपन करना है, यानी व्रत का जो पारण करना है, व्रत खोलना है, वो आप उसी पंचांग से, उसी पंचामृत से करेंगे। और उसके साथ साथ उनको पालने में झूला झुलाइए और फिर से एक नई पोशाक धारण कराइए उनको महाभिषेक के बाद, और पालने में झूला झुलाइए। जैसे एक छोटे बच्चे को पालने में हम रखते हैं, एक झूला में उसमें रखते हैं, ऐसी ठाकुर जी को, अपने लड्डू गोपाल जी को भी पालने में झूला झुलाइए, उनकी आरती कीजिए, उनको भोग लगाइए। और उनके पास काफ़ी सारे, मैं कहता हूँ अगर आपके कैपेसिटी है तो ढेर सारे खिलौने रखिए। और अब आती है बात कि ठाकुर जी आपसे जल्दी कैसे मानेंगे, उन्हीं खेल खिलौनों को, टॉफ़ी, बिस्किट्स, चॉकलेट्स जो भी आप उनके समीप रख रहे हैं, आप समीप ना भी रख रहे हैं, खिलौने रख रहे हैं सिर्फ, उनको ले जाकर किसी भी अनाथालय जाइए और वहाँ पर जो छोटे बच्चे हैं उनके साथ श्री Krishna Janmashtami के अगले दिन नंदोत्सव मनाइए। सबसे ज़्यादा ठाकुर जी उससे रीझेंगे, क्योंकि जिसका कोई नहीं है उसके भगवान होते हैं। तो जब उन बच्चों का कोई नहीं है तो वो उनके भगवान हैं, और आप उनके लिए जब उनको खुशियाँ बांटने जा रहे हो, उनके चेहरे पर आप मुस्कान दे रहे हो, तो जितने बच्चों को आप मुस्कान देंगे ठाकुर जी के चेहरे पर मुस्कान दे रहे हैं आप। क्योंकि बच्चे, हम कहते हैं हमेशा से हम कहते हैं कि बच्चे जो हैं, जो है भगवान के रूप होते हैं, तो उन बच्चों को खुशी आप देंगे तो भगवान को आप मना रहे हो, रिझा रहे हो।
लेकिन गोस्वामी जी, जैसे आप बोल रहे हैं कि बिहारी जी आइए, बिहारी जी के दर्शन करिए, बहुत लोग ना कंफ्यूज होते हैं, उनको ये समझ नहीं आता कि कौन से भगवान से आस्था करनी है। कोई कहता है शिव जी से करो तो चीज़ें जल्दी मिल जाएंगी, कोई बोलता है हनुमान जी जो है वो आपके सारे you know संकट दूर कर देंगे, आप कह रहे हैं बिहारी जी से करिए। तो ये जो है कन्फ्यूजन काफ़ी है कि किसके साथ मैं अपना दिल लगाऊं, किससे मैं प्रार्थना करूं कि मुझे मेरी चीज़ें मिल जाए।
देखिए, सबसे ज़रूरी है कि जैसे हमारे एक ही पिता होते हैं तो ऐसे ही एक ही परमेश्वर भी होना चाहिए। हम किसी को भी एक को पकड़ लें, मैं कहता हूँ हम बिहारी जी के भक्त बन जाएं, हम जो है कृष्ण जी के भक्त हैं, या फिर हम राधा रानी के, तो ये तो एक ही है। लेकिन अगर हम शिव जी के भक्त हैं, या फिर हम देवी देवताओं में किसी और के भक्त हैं, या फिर हम हनुमान जी के भक्त हैं, तो मेरा एक मानना है कि आप एक ही को पकड़ लीजिए, बाकी सबसे ज़रूर मिलिए, सबके दर्शन कीजिए, सबको प्रणाम कीजिए। जैसे मैं अपना भाव प्रकट करूंगा कि मेरे लिए पिता जो हैं, पिता समान पिता परमेश्वर Banke Bihari जी हैं, तो मेरे को अगर कुछ भी चाहिए होता है, मुझे चाहिए कि प्रभु मुझे घड़ी चाहिए, वो चाहिए, मुझे वो दिलाएंगे, मैं उनसे मांगता हूँ। मुझे चाहिए फ़ोन चाहिए, मैं उनसे मांगता हूँ। मुझे अगर अपने लिए कुछ भी चाहिए, छोटी से छोटी चीज़ से लेके बड़ी से बड़ी चीज़ चाहिए, तो मैं बिहारी जी से मांगता हूँ, मैं किसी से नहीं मांगता। जनमानस से तो बहुत दूर की बात है, अन्य किसी ठाकुर जी से भी नहीं मांगता। लेकिन मैं दर्शन करने के लिए हर जगह जाता हूँ। मैं हिमाचल में सारी देवियों के दर्शन कर चुका हूँ, मैंने धामों के दर्शन किए हैं, मैंने ज्योतिर्लिंग के दर्शन किए हैं। लेकिन मैं वहाँ जाके क्या है कि जैसे हनुमान जी के मैं दर्शन कर रहा हूँ, और हनुमान जी के जब मैं दर्शन करता हूँ तो जब मैं हनुमान जी से सिर्फ क्या कहता हूँ या मांगता हूँ कि प्रभु जैसे हनुमान जी महाराज आपने राम जी की भक्ति करी कि सीना चीरा तो राम जी प्रकट हुए, ऐसी भक्ति मेरे अंदर भी डालो कि मेरा सीना चिरे तो Banke Bihari जी प्रकट हो, साक्षात राधा रानी प्रकट हो। तो ये मैं उनसे मांगता हूँ। बाकी कोई भी चीज़ें चाहिए होंगी मैं बिहारी जी से ही मांगता हूँ, क्योंकि पिता एक ही है, बाकी सब चाचा ताऊ हैं। तो चाचा ताऊ को प्रणाम करना भी पिता सिखाता है कि जाओ सब जगह प्रणाम करो, लेकिन ये भी पिता सिखाता है कि देखो वहाँ जा रहे हो तुम, मांगना नहीं है। जैसे हमको छोटे छोटे बच्चों को जब अब लेके जाते थे, हमें जब हमारे माता पिता लेके जाते थे तो यही देते थे, कहते थे कि देखो घर पे ही आके लेना कोई चीज़, बाहर किसी का कुछ नहीं खाना, बाहर किसी से कुछ नहीं मांगना। तो वहाँ जाके हम कुछ नहीं मांगते, उनका जो प्रसाद मिलता है वो ग्रहण कर लेते हैं और उसी में सुख है, उसी में खुश है।
सो, आपने मांगने की बात करी, दो लाइनें मैंने लिखी थी, मैं वो आपको बताना चाहता हूँ कि लाखों सर झुकते हैं यहाँ सर उठाकर जीने की फरियाद में, कि लोग अपने सर झुकाते हैं भगवान के आगे कि हम सर उठाकर जी सके। सो, सही तरीका क्या है भगवान से मांगने का कि चीज़ें मिल जाए?
देखिए, सबसे पहले तो आपका मन सच्चा होना चाहिए। आप सच्चे मन से जो मांगेंगे बिहारी जी आपको ज़रूर देंगे, लेकिन आपके अगर आप उनके भक्त हैं, उनके दीवाने हैं ना, तो हमें पता हो या ना पता हो, भगवान को पता है कि हमारे लिए चीज़ सही है या नहीं। हो सकता है आज जो चीज़ हमें सही लग रही है कल वो हमारे लिए चीज़ सही ना हो। तो इसीलिए भगवान हमें वही देते हैं जो हमारे लिए सही होता है। भगवत प्राप्ति भी आपको तभी मिलती है। लेकिन मैं कहूँगा कि बिहारी जी से फिर भी आपको कुछ चाहिए तो बिहारी जी नहीं सुन रहे तो भाई मैं तो ये कहता हूँ भक्तों से कि लेटर लिख के ले आओ, एक एप्लीकेशन लगा दो। जैसे स्कूल कॉलेज में हम जाते हैं और हमको छुट्टी चाहिए होती है या बॉस से भी छुट्टी चाहिए होती है जॉब में, तो हम एक एप्लीकेशन दे देते हो। तो बिहारी जी को भी एक एप्लीकेशन दे दो कि प्रभु ऐसे ऐसे मेरी ये अर्जी है, इसको पूर्ण कर दो, और कोई भी ठाकुर जी की एक छोटी सी सेवा या कुछ भी जोड़ दीजिए, और नहीं तो ये जोड़ दीजिए ठीक है मैं जो है हफ्ते में हर हफ्ते आपके दर्शन करने आऊँगा या आऊँगी, ये भी जोड़ दीजिए। या जोड़ दीजिए कि महीने में चार पांच बार मैं कोशिश करूंगी कि मैं आपके दर्शन करने आऊँ, मैं आपसे लाड़ लड़ाने के लिए ज़रूर आऊँगी, अन्यथा ठाकुर जी की सेवा जोड़ दी। और बहुत सारे भक्त करते भी हैं, जैसे बच्चे के लिए कि उन्होंने जोड़ दिया कि प्रभु हम आपकी आराधना कर रहे हैं, या छप्पन भोग जोड़ दिया ठाकुर जी का, पूजन जोड़ दिया, दहलीज पूजन, फूल बंगला जोड़ दिया, पोशाक श्रृंगार। ये क्यों आज आज भी देखिए बिहारी जी के लाइन लगी रहती है पोशाकों की, फूल बंगले की बुकिंग के लिए जो है वो टाइम नहीं मिल पाता है लोगों को। क्यों? उसका सबसे बड़ा कारण ये कि लोगों की जो विशेष है, लोगों की जो मनोकामना है, लोगों की जो इच्छाएं वो बड़ी फ्रिक्वेंटली पूरी हो रही हैं, बड़ी जल्दी पूरी हो रही है, इसीलिए लोग और कनेक्ट होते हैं ठाकुर जी से। तो बिहारी जी से कनेक्ट होने के लिए, बिहारी जी से मांगने के लिए लेटर लिख के ले आइए और वो उनके श्री चरणों तक पहुंचा दीजिए। कई बार मुझे लोग दे जाते हैं, मैं पढ़ के बिहारी जी को सुना देता हूँ, उसके बाद मेरा जो माध्यम पहुंचाने का मैं हूं वो दे दिया, लेकिन उसको पूरा करना है तो वो बिहारी जी देखते हैं कि वो असल में उसके लिए ज़रूरत है या नहीं है।
ये आपने बहुत बढ़िया बताया। अब कई लोग जो है अपने लेटर्स आप तक पहुंचाएंगे, आपको पढ़ के अब ये ठाकुर जी को सुनाने हैं। लेकिन आ, मैंने ये देखा है जब मैं vrindavan आता हूँ कि और रिलीजन के लोग भी वहाँ पर आते हैं, स्पेशली मैंने मुस्लिम्स को भी देखा है कि वो वहाँ पर आ रहे हैं दर्शन करने के लिए, तो उनमें ये भाव कहाँ से आता है?
देखिए, ठाकुर जी से कनेक्ट तो पूरा संसार है, बिहारी जी से कनेक्ट, कृष्ण जी से कनेक्ट। अदर रिलीजन के जो लोग आते हैं उनमें से मैं जिक्र करूंगा कि काफ़ी तो मेरे ही ऐसे फ्रेंड्स हैं, कॉलेज टाइम के मेरे फ्रेंड्स थे जो कि आ, मतलब हम लोग वहीं कॉलेज में मिले और कभी मित्र नहीं बने थे, अलग रिलीजन था, लेकिन धीरे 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 वर्क की वजह से, काम की वजह से हम उनसे कनेक्ट हो जाते हैं। फिर उसके बाद उनको पता चलता है कि अच्छा ये जो है vrindavan में मतलब Banke Bihari मंदिर के पुजारी है, और तो वो उनके बड़े क्यूरियोसिटी होती है, वो पूछते हैं। जब वो पूछते हैं और उनकी ठाकुर जी की लीलाओं को सुनते हैं, उनके चमत्कार को सुनते हैं, तो उनके मन में भी आता है कि मैं भी दर्शन करने आऊं। जब हम लोग साथ में ब्रेक पर लंच करते हैं, तो मैंने देखा कि कई बार कि वो लोग जो है नॉनवेज या एग खाते हैं। तो यकीन मानिए आज भी उनमें से जितने मेरे फ्रेंड्स बने थे एक भी ऐसा नहीं है जो अब नॉनवेज या एग खाता हूँ। मैंने उन सबके छुड़वा दिए। सबसे पहला मेरा एक सवाल था उनसे कि दूसरों को मार के क्या खुशी मिलती है, क्या तुम किसी का मर्डर कर सकते हो? बोले नहीं। मैंने कहा तुम मर्डरर हो बिकॉज तुमने ये मार के खाया है। जिसको जीवन, मैंने अभी एक चीज़ बोली, ठाकुर जी जीवन मरण देने वाले हैं, जीवन मरण हानि लाभ यश अपयश ये ठाकुर जी के हाथ में। तो जब आप जीवन नहीं दे सकते तो आप मरण भी नहीं दे सकते। आप अपने सुख के लिए, आप अपने जीवा के टेस्ट के लिए सिर्फ किसी को मृत्यु दे रहे हो। तो ऐसा खाना क्या खाना? बोले हमारे वेज में इतनी सारी चीज़ें हैं जो कि वेज खाने का कोई भी धर्म नहीं है। आजकल लोग उसको कनेक्ट करने लगे हैं कि सिर्फ हिंदू ही वेज खाएगा, बिल्कुल नहीं, कोई धर्म नहीं है। हर धर्म का आदमी, हर धर्म का शख्स जो है, इंसान जो है, मनुष्य जो है, वो वेज खाना खाएगा और खाना भी चाहिए। देखिए भगवान जो है, जब हमें जीवन दिया भगवान ने, मनुष्य रूपी जीवन दिया, तो उन्होंने कहीं नहीं कहा कि हम जो है किसी को मार के खाएं, उसके लिए जानवर है। जब कोई भी किसी को मार के खाता है, हम बोलते हैं ये जानवर है, तो जानवर प्रवृत्ति हमारे अंदर आने लगती है। तो मैंने तो अपने सारे जो अदर रिलीजन के फ्रेंड्स थे उनका नॉनवेज और एग छुड़वा दिया, और आज भी वो बिहारी जी के महीने दो महीने में दर्शन करने के लिए आते हैं।
लेकिन कुछ रिलीजन्स ऐसे हैं जहाँ पर ये बोला जाता है, स्पेशली मुस्लिम में, कि आपको अपना सर सिर्फ हमारे ही जो अल्लाह है उनके आगे ही झुकाना है, तो वो बिहारी जी के भी दर्शन करते हैं आके।
जी बिल्कुल, उनको जब वो ठाकुर जी की लीला जानते हैं और जब वो देखिए कट्टर जो होते हैं, मेरा फिर से ये कहूँगा कि हम अदर रिलीजन, हम जैसे चाचा ताऊ के दर्शन करने के लिए वहाँ जाते हैं, वो सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन जब उनको पता चलता है कि सनातन धर्म जो है वो सर्वोपरि है, सबसे ऊपर सनातन धर्म है, उसी से ही निकले हुए हैं, इससे ऊपर कोई धर्म नहीं है, इससे ऊपर कोई राष्ट्र नहीं है हिंदू राष्ट्र से बढ़कर। तो बिहारी जी, ठाकुर जी, कृष्ण जी के बारे में जब वो जानते हैं तो उन्हें पता चलता है कि एक्चुअल जो हमारी बर्थ है या जो हमारा भी जो ठाकुर जी हैं वो रहे यहीं से हैं, ओम की उत्प-, ओम से ही उत्पत्ति हुई है सारी चीज़ों की, श्री राधा रानी के नाम से सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें जब उनको पता चलता है तो वो भी अपने आप ही बिहारी जी के भक्त बन जाते हैं। और अगर नहीं भी बनते हैं और नहीं भी मंदिर आते हैं, लेकिन अपने जीवन में बहुत सारी चीज़ों का सुधार कर लेते हैं, जैसा नॉनवेज और एग है, और जैसा दूसरी चीज़ की अदर रिलीजन के लिए खिलाफ में आप कुछ भी ना बोलिए, ये भी एक धर्म है।
इस बार कह रहे हैं कि दो दिन जन्माष्टमी पड़ रही है, अगर थोड़ा सा बता पाएँ कि एग्जैक्टली किस दिन जन्माष्टमी है।
देखिए काफ़ी पंचांगों में क्या होता है कि हमारे यहाँ पर अलग-अलग पंचांग चलते हैं, उसके अकॉर्डिंग तिथि जो है आगे पीछे होती हैं। तो काफ़ी पंचांगों में अगर दोपहर के बाद से अष्टमी लग रही है तो वो लोग उस दिन को अष्टमी मानते हैं और जन्माष्टमी सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन हमारे Banke Bihari मंदिर में जो है विश्व हिंदू पंचांग चलता है काशी का, उसके अकॉर्डिंग जो है जन्माष्टमी सेलिब्रेशन कब होगा, कैसे होगा, या कोई भी तिथि कैसे मानी होती है, वो सूर्योदय से काउंट होती है। अगर सूर्योदय पर जब सूर्य उदय होता है, अगर उस पर अष्टमी लग रही है तो वो जन्माष्टमी बनेगी, यानी वो अष्टमी बनेगी तो वो Krishna Janmashtami के दिन है तो वो जन्माष्टमी बनेगी। तो इसीलिए इस वर्ष Banke Bihari मंदिर में 27 तारीख को, 27 अगस्त को श्री Krishna Janmashtami मना रहे हैं।
और 27 को ही जो बिहारी जी के अनुयायी हैं, जो बिहारी जी के भक्त हैं, जो हरदासी संप्रदाय के अनुयायी हैं, जो हरदासी संप्रदाय से जिन्होंने दीक्षा ली हुई है, या जो भी बिहारी जी को मानते हैं और उनके अकॉर्डिंग रखना चाहते हैं, वो 27 को श्री Krishna Janmashtami मनाएं, 27 को व्रत रखें, 28 तारीख की रात्रि में अभिषेक कराएं, महाभिषेक जिसको हम कहते हैं, उस पंचामृत से अपना व्रत खोलें, ठाकुर जी को येलो कलर के वस्त्र पहनाएं, ठाकुर जी को पीला पीताम्बर धारण कराएं, उनको पालने में झूला झुलाएं, उनके लिए छप्पन प्रकार के भोजन बनाएं। अगर नहीं बना सकते तो उनको मीठा दो तीन चार तरह के भोजन पकवान बनाएं और उनको बढ़िया सुंदर जो है आप उनको पोशाक धारण कराएं, उनके पास खिलौने रखें। इस तरीके से आप सत्ताईस तारीख को सेलिब्रेट कीजिए।
ठीक है। एक चीज़ और मुझे बताओ, जैसी जन्माष्टमी आती है ना, वैसे ही बच्चों को पोशाक पहनाना स्टार्ट कर देते हैं पेरेंट्स की, अगर लड़की है तो उसको राधा रानी बना देंगे, लड़का है तो उसको कृष्ण जी बना देंगे। तो आपके हिसाब से सही है, ऐसा करना चाहिए?
देखिए, जब बहुत छोटे बच्चे होते हैं, जहाँ पर बच्चा जो है अबोध बालक है हम जिसको कहते हैं, जब उनको शुद्ध बुद्ध नहीं होती वहाँ तक तो वो चीज़ें ठीक हैं, लेकिन कभी भी ऐसा भाव बच्चों के अंदर ना आए, क्योंकि जब उनको समझ आएगी तो उनको कहीं ऐसा ना लगे कि हम ही भगवान हैं, तो वो चीज़ें नहीं करनी चाहिए। आप, मेरा एक मानना है कि आप बिल्कुल मत कीजिए। ठाकुर जी के वस्त्रों को बच्चों को सजाने की बजाय आप जो है उनके गोपी और ग्वाले बनाइए, आप उनके सखा बनाइए, कहो कि ये प्रभु हैं। शुरुआत नींव जो है वहीं से रखी जाएगी बच्चों को कि जब छोटे-छोटे बच्चे हों तो उनको गोपी और ग्वाले बनाओ भगवान के, और उनको ये सिखाओ कि तुम्हारे ये सखा हैं, इनके साथ तुम्हें खेलना है और पर ये तुम्हारे इष्ट भी हैं, तो ये तुम्हारे परम आराध्य भी हैं, तो ये तुम्हारे लिए जो है, जैसे मैंने बताया डोरेमोन वाली चीज़ की सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है। तो बच्चों को भक्त आप शुरुआत से ही बना सकते हो। तो बच्चों को जो है आप ठाकुर जी के गोपी और ग्वाले बनाइए,
ये आपने बहुत सही बात कही। कहीं दिल में ये ना बैठ जाए कि मैं ही तो कृष्ण हूँ, मेरी फ़ोटो भी ये लगी, लोग फ़ोटो खिंचवा देते हैं, और भगवान को आप अपने से छोटा समझने लग जाओ।
छोटा समझने लगा। इवन दैट हम बराबर का भी समझने लगते हैं, पर नहीं, कितना भी बड़ा भक्त हो जाए उसकी पहचान तभी है, कितना बड़ा दीवाना हो जाए उसकी पहचान तभी है जब वो अपने आप को ठाकुर जी के श्री चरणों की धूल समझेगा।
हम्म।
आप श्री चरणों तक पहुंच जाएं वो भी बहुत बड़ी बात है, पर श्री चरणों की धूल समझ लें हम कि हम उनके श्री चरणों में ही पड़े रहें, तब समझिए कि भक्त और दीवाने हैं। क्योंकि भगवान तो भगवान हैं और उनको जब हम अपने इष्ट को, अपने परम आराध्य को हमें अगर सेवा पूजा करनी है तो वो सेवा पूजा हमसे तभी लेंगे जब हम भी उनके भक्त बनेंगे।
जन्माष्टमी के व्रत का कितना महत्व होता है?
देखिए, जन्माष्टमी के व्रत का बहुत महत्व है। अगर हम बात करें तो 20 करोड़ एकादशी के बराबर एक जन्माष्टमी का व्रत है, ऐसा कहा जाता है। लेकिन मैं कहता हूं उससे भी कहीं ज़्यादा, मैं कहूँगा 100 करोड़ या अनगिनत जन एकादशी का जो व्रत है वो एक श्री Krishna Janmashtami का व्रत है, और ऐसे ही श्री Krishna Janmashtami के साथ राधाष्टमी का व्रत भी रखना चाहिए, क्योंकि जो सबसे ऊपर हैं हमारे ठाकुर जी राधा रानी और हमारे कृष्ण जी ठाकुरायन और ठाकुर जी, उनके जन्म पर अगर हम व्रत रख रहे हैं तो इससे बढ़कर उनके लिए हमारी मतलब हमारे डेडिकेशन, हमारा प्रेम इससे बढ़कर नहीं हो सकता। इसलिए श्री Krishna Janmashtami का माना जाता है कि 20 करोड़ एकादशी का व्रत एक तरफ जो हम कभी नहीं कर सकते, <clears throat> और श्री Krishna Janmashtami का व्रत एक तरफ। तो अगर कोई एकादशी व्रत नहीं रख सकता है, साल भर भी या नहीं रख पाता है, तो उसको एकादशी व्रत नहीं रख पाता है तो उसको Krishna Janmashtami पर और राधाष्टमी पर व्रत ज़रूर रखना चाहिए।
झूला झुलाना भी एक रिवाज है जो मंदिरों में होता है, लोग अपने घर में भी छोटे-छोटे झूले लेके आते हैं, लड्डू गोपाल को झूला झुलाते हैं। तो जैसे ही बारह बजते हैं वो झूला झुलाना, इसका क्या महत्व है और क्या इसके पीछे का रहस्य है?
देखिए, अगर हम पौराणिक समय की बात करेंगे तो पहले भी ये होता था कि जब बच्चा जन्म लेता था तो उसको पालने में रखते थे, पालने में झूला झुलाते थे, ताकि उस बच्चे को जो है थोड़ा-थोड़ा वो हिलता रहे और जो है उसको रोए नहीं इन सारी चीज़ों के लिए। तो यही भाव जो है ठाकुर जी के साथ है। और झूला झुलाने का आप देखेंगे हरियाली तीज पर, एक तो हरियाली तीज पर झूला झुलाया जाता है बिहारी जी को, जिसको हम कहते हैं कि प्यारे झूलन पधारो झुकी आए बदरा। तो हम ठाकुर जी से कह रहे हैं कि प्रभु बदर बादल भी झुक गए हैं, मौसम भी हो गया है और पूरा हरियाली, और आप अब झूले में आए और विराजमान हो और झूला हम झुलाएं। तो स्वामी हरदास जी राधा और कृष्ण प्रिया प्रियतम को श्यामा शाम को झूला झुला रहे हैं। एक भाव यहाँ पर आता है <clears throat> कि जन्माष्टमी पर जो है एक उनको ठाकुर जी का जन्म हुआ है, उनको हमने बढ़िया जो है महाभिषेक कराया, सब कुछ बहुत अच्छे से पोशाक वगैरह पहना के भोग लगा के अब हम एक बच्चे को झूला झुला रहे हैं। तो जिस वक्त आप उनको झूला झुलाएं, चाहे आप स्त्री हैं चाहे आप पुरुष हैं, आप मेल फीमेल कोई भी हैं, उस वक्त उनकी मैया बन जाइए, उस पल के लिए, उस मोमेंट के लिए उनकी मैया बन जाइए। जैसे हम लोग भी जब बिहारी जी की गर्भगृह में सेवा करते हैं तो सहचरी भाव से हम सेवा करते हैं, हम चाहे जेंट्स पुरुष करते हैं लेकिन उस पल हम सहचरी भाव से सेवा करते हैं। तो ऐसे ही जब आप ठाकुर जी के पास समीक्ष समक्ष बैठते हैं श्री Krishna Janmashtami उनको झूला झुलाने के लिए, तो कुछ पल के लिए उनकी मैया बन के देखिए, आपको एक अलग ही अनुभूति होगी और सभी को होगी। चाहे दो मिनट के लिए आप बनिए, पाँच मिनट के लिए बनिए, कितनी भी देर के लिए आप बनिए, और आप पूरे हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन के साथ आप एक बार उनकी मैया बन के देखिए, ऐसा अलग ही अनुभूति होगी जो आप डिस्क्राइब ही नहीं कर पाएंगे। मैं खुद कर चुका हूं, तो इसीलिए मैं ये चीज़ कह रहा हूं कि और भी जितने भी व्यूअर्स इस चीज़ को सुन रहे हैं वो ये चीज़ एक बार करके देखिए, आपको एक अलग ही अनुभूति होगी और फिर इस बारे में हम जिक्र करेंगे।
क्या बात है, इस बार मैं भी कोशिश करूंगा जो आपने बोला दो मिनट आंखें बंद करके मैया बनकर झूला झुलाऊं। लेकिन अगर आपसे मैं पूछूं कि आपके लिए कृष्ण जी क्या हैं, सो आप कैसे डिस्क्राइब करोगे?
देखिए, मेरे लिए कृष्ण जी हैं Banke Bihari और Banke Bihari हैं सर्वे सर्वा। यानी कि अगर मैं अपनी बात करूंगा तो सबसे ऊपर जिनसे मैं प्रेम करता हूं, या मैं ये कहूं कि मैंने प्रेम करना, अपार प्रेम करना अगर किसी से सीखा है तो वो है Banke Bihari. मैंने अगर चलना सीखा है तो वो है Banke Bihari. मैंने अगर सेवा करना सीखा है या मेरे अंदर भाव आया है कि प्रभु क्या होते हैं, भगवान क्या होते हैं, इष्ट क्या होते हैं, परमाराध्य क्या होते हैं, ये मंदिर क्या है, ये सारी चीज़ें मैं सीखा हूँ Banke Bihari. तो मेरे लिए कृष्ण जी हैं Banke Bihari और Banke Bihari जी मेरे लिए सर्वे सर्वा सब कुछ है, एवरीथिंग। तो जो मेरा प्रेम है वो सब कुछ उनका है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि कृष्ण जी Banke Bihari हैं और Banke Bihari प्रेम है, प्यार है।
कई ऑफिस में एम्प्लॉयज़ को छुट्टी नहीं देता बॉस जन्माष्टमी की। अब वो कहते हैं कि हमें छुट्टी नहीं मिली, अब हम कैसे व्रत रखें, कैसे जन्माष्टमी बनाएं। तो ऐसे ऑफिस के बॉस को भी आप कुछ कहना चाहोगे, छुट्टी देनी चाहिए जन्माष्टमी की?
देखिए, मेरा तो यही कहना है कि बॉस को भी और उनके एम्प्लॉय को भी कि श्री Krishna Janmashtami पर सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा प्लीज़ छुट्टी दीजिए, लेकिन फिर भी अगर लगता है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर है और उस दिन काम नहीं हो सकता तो आप उस व्रत के टाइम पर आप जो है फलाहार ले सकते हैं, आप फल का सेवन कर सकते हैं। फल का सेवन करके आप अपने व्रत को कंटिन्यू कर सकते हैं। और रात्रि में तो अवश्य छुट्टी मिलेगी, और नहीं मिल रही तो भैया जॉब छोड़ दो, ऐसी तो सीधी सी बात है। अगर रात्रि में छुट्टी नहीं मिल रही, क्यों? क्योंकि ये पल अब मेरे फादर के लिए, मेरे बाप के लिए, मेरे पिता के लिए, मेरे परमेश्वर के लिए, मेरे सखा के लिए, मेरे मित्र के लिए, मेरे बड़े भाई के लिए कि उनका मेरे को अभिषेक करना है पंचामृत से, फिर उनको स्नान करा के बिठा के पालने में मेरे को झूला झुलाना है मैया बन के, और उस चरण उनका जो पंचामृत है उससे मुझे अपना जो है व्रत खोलना है, उससे व्रत का पारण करना है। तो ऐसी नौकरी भी बिहारी जी बहुत दिला देंगे, ठाकुर जी बहुत दिला देंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है। आप एक बार भक्त बन के देखिए, मैंने बताया ना पॉजिटिविटी आपके अंदर इतनी आ जाएगी कि अगर नेगेटिव माहौल में भी चले जाओगे तो जैसे एक फ्रेगनेंस होती है ना, जैसे हम कोई बहुत अच्छी परफ्यूम लगा लेते हैं और जब हम किसी पार्टी में या कहीं भी चले जाएँ या ऑफिस में भी चले जाएँ तो पूरा ऑफिस महक जाता है। तो ऐसे ही आपके आगमन से वहाँ पर पूरा ऑफिस जो है, पूरा एनवायरनमेंट जो है पूरा महक जाएगा। आपकी ऐसी परफ्यूम है और वो परफ्यूम और वो स्प्रे कौन सी है? वो भक्ति की है। वो फ्रेगनेंस कौन सी है? वो आपकी भक्ति की है, आपके भगवत प्राप्ति की है।
क्या बात है, समझ में आ गया है आपको। कोई आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। अगर आपका बॉस आपको छुट्टी नहीं दे रहा है तो रात में आके तो आपको व्रत खोलना ही खोलना है, और रात में भी कह रहा है कि बैठ के काम करो तो बिहारी जी और नौकरियां दिलवाई देंगे।
दिलवाई दें।
अ, Nitin जी, बहुत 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 शुक्रिया कि आप टाइम निकाल कर आए। जाने से पहले जितने भी भक्त हैं उनको आप क्या बोलना चाहेंगे, क्या समझाना चाहेंगे?
देखिए, मैं यही कहूँगा, सबसे ज़रूरी है कि हमें अपने कर्म सुधारने चाहिए। और कर्म सुधारने के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि नॉनवेज का सेवन बिल्कुल ना करें। एक काफ़ी चीज़ें मेरे को ऐसी सुनने को मिलती है कि लोगों के घर में जो है ठाकुर जी भी विराजमान हैं और नॉनवेज और अल्कोहल भी चलता है। ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है और बिल्कुल गलत है। मैं इसके पूर्ण रूप से खिलाफ हूँ। जिस भी घर में नॉनवेज होता है वहाँ पर ठाकुर जी कभी नहीं आ सकते। मैंने जैसे पहले भी बोला था कि जब एक कारीगर ठाकुर जी की शिल्पकार जब एक मूर्ति बनाता है तो वो पैरों में फंसा के, लड्डू गोपाल जी के मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, पैरों में फंसा के नैनों को कटीले करता है, नुकीले बनाता है, लेकिन वो उस वक्त ऑब्जेक्ट है। तो आपके घर में सिर्फ ऑब्जेक्ट बन के रह जाएंगे ठाकुर जी, लेकिन अंदर ठाकुर जी के आत्मा नहीं होगी, ठाकुर जी के अंदर प्राण नहीं होंगे। ठाकुर जी उसी घर का भोजन, उसी रसोई का भोजन एक्सेप्ट करेंगे जहां पर ना तो नॉनवेज हो ना अल्कोहल हो। आपको शुद्ध शाकाहारी बनना पड़ेगा अगर आपको भगवत प्राप्ति करनी है, अगर आपको ठाकुर जी की कृपा पानी है और अगर आपको सही रहना है, सही मार्ग पर चलना है, तभी जब आपका मन दिमाग शुद्ध रहेगा और वो आपके भोजन से होता है। हम जितनी भी चीज़ें आज देखिए नॉनवेज लोग खाते हैं तो जो है गर्म प्रवृत्ति के बन जाते हैं, उनका दिमाग बहुत ज़्यादा गर्म रहता है या बहुत नेगेटिविटी उनके अंदर आने लगती है। लोग कहते हैं कि मेरे अंदर इतनी नेगेटिविटी हो गई है या मैं जो है डिप्रेशन में जा रहा हूँ। मेरे को कभी फील नहीं हुआ आज तक कि मैं डिप्रेशन में क्यों हूँगा भाई, मैं बिहारी जी का भक्त हूँ, मैं लोगों के डिप्रेशन दूर कर दूंगा। मेरे पास इतनी कृपा है ठाकुर जी की, इतना आशीर्वाद है, इतनी पावर है कि मैं लोगों के नेगेटिविटी को दूर कर सकता हूँ, उनके जो है उनके अंदर पॉजिटिविटी ला सकता हूँ, उनको भगवत प्राप्ति करा सकता हूँ कि बिहारी जी का साथ हाथ पकड़वा सकता हूं कि यहाँ पे हाथ पकड़ के मैं उनको ले जा सकता हूं कि ये चरण है और बिहारी जी की रज धूल है, यहाँ पर पड़े रहो। और ऐसे ही जब भी श्री vrindavan धाम में आप आते हैं, और आना भी चाहिए, तो जब भी आप प्रवेश करें सबसे पहले वहाँ की जो रज है उसको माथे से लगाएं, क्योंकि ये वही रज है जिस पर ठाकुर जी अपने चरण रखते हैं, ये वही रज है जिसमें लक्ष्मी प्राप्ति होती है। तो ये वही रज है जिसको आप माथे से लगाइए और जब आपको वहाँ पर कोई भी हवा छूती है ना तो बिहारी जी के, ठाकुर जी के श्री चरणों को छू के आती है। तो जितनी भी नेगेटिविटी है, डिप्रेशन में आप जा रहे हैं, आपको कोई बीमारी हो रही है, वो सब कुछ दूर हो सकती है बिहारी जी के चरणामृत से, सब कुछ दूर हो सकती है ठाकुर जी के पंचामृत से, और सब कुछ दूर हो सकती है बिहारी जी की कृपा से। इसीलिए Janmashtami भी मनानी चाहिए ताकि पंचामृत भी आप ले सके, क्योंकि देवी देवताओं का देवताओं का जो है प्रिय भोजन होता है पंचामृत। और वही से जब आप स्नान कराते हैं, जब आप उसको पीते हैं, ग्रहण करते हैं, तो आप पवित्र बनते हैं। आपके अंदर की जितनी भी नेगेटिविटी है, जितनी भी नेगेटिव वाइब्स हैं, जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा जो आपके अंदर चल रही है, जो आपको जो है भगवत प्राप्ति से दूर कर रही है या लोगों के खिलाफ कर रही है, इवन that family और फ्रेंड्स के खिलाफ कर रही है, वो सारी चीज़ें दूर होती है। फिर अंदर से एक चीज़ निकालनी चाहिए, वो है अहम, कि सिर्फ मैं ही हूँ, मैं ही सब कुछ नहीं हूँ, सब कुछ तो Banke Bihari हैं।
हम उम्मीद करते हैं सबका बुलावा बहुत जल्दी आए, सब आएँ, दर्शन करें, सब आशीर्वाद जो है प्राप्त करें बिहारी जी का। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और आप जब वापस जाएँ तो हमारे लिए भी प्रार्थना करिएगा कि हमारा एक मिलियन सब्सक्राइबर जल्दी हिट हो जाए।
जी बिल्कुल, बिल्कुल होंगे। और मैं यही कहना चाहूँगा एट the end कि जितने भी लोग इसको सुन रहे हों, ज़रूर इस चीज़ को शेयर कीजिएगा औरों से भी, औरों को भी सुनवाइए, क्योंकि जब आप कोई पुण्य लाभ अर्जित करना चाहते हैं तो ये भी एक तरीका है इसको शेयर करके और लोगों तक पहुंचा के। जैसे हम चार लोगों को अगर दर्शन कराने के लिए vrindavan धाम लाते हैं ना, तो उन चारों का कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंश जो है पुण्य का हमें प्राप्त होता है, क्योंकि उनको दर्शन कराए। तो ऐसे ही जब भगवत प्राप्ति के लिए कुछ अच्छे कॉन्वर्सेशन होते हैं, क्योंकि रील्स में देखता हूँ कि काफ़ी अनाप शनाप रील्स को लोग जो है प्रमोट करते हैं, इवन that उसको जो है शेयर करते हैं। अरे कुछ उनको छोड़ो, कुछ अच्छी चीज़ों को शेयर कीजिए। जब आप इन चीज़ों को शेयर करेंगे और दो घंटे तीन घंटे की हम जो है मूवी देख सकते हैं और बाकायदा बड़े खुश होते हैं, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से मूवी देखते हैं, पूरा ऐसा लगता है कि पूरा उसमें घुस गए हैं। तो ऐसे वार्तालाप, ऐसे कॉन्वर्सेशन को भी सुनना चाहिए जो आपको आपकी फैमिली से जोड़ता है, आपके फ्रेंड्स से जोड़ता है, इवन that आपको लाइफ में सक्सेस हासिल कराता है। आजकल हमको चाहिए क्या, सबको जीवन में सुख, समृद्धि और वैभव के साथ और क्या चीज़ चाहिए, सुख, शांति, समृद्धि, वैभव और सुकून। सुकून की तलाश में कोई नहीं जा रहा, सब कोई जो है समृद्धि और वैभव की तलाश में जा रहे हैं। समृद्धि और वैभव कभी भी सुकून नहीं दे सकते। सुकून आपको ठाकुर जी के श्री चरणों में उनकी सेवा पूजा से ही मिलता है। इसीलिए अपने vrindavan भी आए और दर्शनार्थी के साथ साथ मेरा एक हमेशा से मानना है कि जब भी vrindavan आए, महीने में एक बार आते हैं, दो बार आते हैं, दर्शनार्थी के साथ साथ बिहारी जी के चरण सेवक बन के भी आए, उनको।